आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। आपको होम असाइनमेंट दी गई थी रीडिंग के लिए, कुछ केसेस थे अपेंडिक्स वन में से। कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अपेंडिक्स वन की रीडिंग की है, जो रीडिंग करके? शाबाश। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में हम तीन कंसेप्ट स्टडी करेंगे। एक एथिकल कंफ्लिक्ट रेजोल्यूशन, कि अगर हमें किसी एथिकल सिचुएशन को फेस करना पड़े हम उसे कैसे रिजॉल्व करेंगे, कैसे हैंडल करेंगे। फिर इसके बाद जो लिस्ट आपको दी गई थी रीडिंग करने के लिए वो लिस्ट डिस्कस करेंगे, प्लस कुछ ऐसी सिचुएशन जो कि रह गई थी आपको रीडिंग असाइनमेंट के तौर पे नहीं दी गई थी आज क्लास में, वो भी डिस्कस करेंगे ताकि हमारा अपेंडिक्स वन कंप्लीट हो जाए। इसके बाद होम असाइनमेंट के तौर पे प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ मॉडल केस स्टडीज दी जाएंगी जिनका आपने एनालिसिस करना होगा और ये डिसाइड करना होगा कि कौन सी सिचुएशन आपके किस केस से रिलेट कर रही है, जो एग्जाम का कौन सा क्वेश्चन हमारी किस सिचुएशन से रिलेट कर रहा है, आपने ये समझना होगा, ये डिसीजन करना होगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लर्निंग ऑब्जेक्टिव फोर एथिकल कंफ्लिक्ट रेजोल्यूशन से। एथिकल कंफ्लिक्ट रेजोल्यूशन का कंसेप्ट हमें क्या बता रहा है कि अगर कभी हमें प्रैक्टिकली कोई ऐसी सिचुएशन फेस करना पड़े जिससे कोड ऑफ एथिक्स की वायलेशन हो रही हो तो हमें क्या करना चाहिए, हमारा कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा। इसमें सबसे पहले बता रहा है, कह रहा है when faced with an ethical conflict, अगर हमें प्रैक्टिकल लाइफ में कोई ऐसी सिचुएशन फेस करना पड़े जिससे एथिकल इशू कोई अराइज हो रहा हो, कोई एथिक्स की वायलेशन हो रही हो, क्या करना चाहिए? A chartered accountant should identify threats. सबसे पहले चार्टर्ड अकाउंटेंट को थ्रेट आइडेंटिफाई करने चाहिए कि इस सिचुएशन में कौन से थ्रेट्स आइडेंटिफाई हो रहे हैं। आपने जो लिस्ट पढ़ी होगी उससे आपको अंदाजा होगा कि किसी सिचुएशन में तो एक थ्रेट आइडेंटिफाई होता है, किसी सिचुएशन में दो थ्रेट्स इन्वॉल्व होते हैं और किसी सिचुएशन में तीन थ्रेट्स भी इन्वॉल्व होते हैं। मैक्सिमम तीन थ्रेट इन्वॉल्व होते हैं किसी भी सिचुएशन में। और टोटल हमारे पास कितने थ्रेट्स हैं? टोटल पांच। कौन कौन से? Self interest threat, familiarity threat, self review threat, intimidation threat और एडवोकेसी थ्रेट। शाबाश। कह रहा है तो जब भी कोई एथिकल इशू फेस करेंगे चार्टर्ड अकाउंटेंट सबसे पहले थ्रेट्स को आइडेंटिफाई करेगा, इवेल्युएट देम। इवेल्युएट का क्या मतलब है? क्या बताना है वो सिग्निफिकेंट है कि नहीं है, क्योंकि अगर तो सिग्निफिकेंट नहीं है तो फिर उसको इनसिग्निफिकेंट है तो फिर शायद उसको इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन अगर सिग्निफिकेंट है तो हमारे पे लाजिम हो जाएगा कि हमने कुछ ना कुछ safeguard course of action adopt करना है उस थ्रेट को कम करने के लिए, उसकी सिग्निफिकेंस को कम करने के लिए।
कह रहे and, and should apply safeguard, और फिर इवेल्युएट करने के बाद क्या करना है, सेफ गार्ड्स को अप्लाई करना है। सेफ गार्ड को समटाइम वो एग्जाम क्वेश्चन में कोर्स ऑफ एक्शन भी कह देता है, कहता है सेफ गार्ड को अप्लाई करना है according to situation. According to situation को अंडरलाइन कीजिए, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। ये हमें दो कंसेप्ट बता रहे हैं, ये अकॉर्डिंग टू सिचुएशन के जो वर्ड्स हैं हमें दो कंसेप्ट बता रहे हैं। पहला कंसेप्ट ये कि ऐसा नहीं होगा कि आप कोई लिस्ट ऑफ सेफगार्ड याद कर लें और हर सिचुएशन में उसी सेफगार्ड को डिस्कस करते जाए। कहता है ऐसे नहीं होगा, बल्कि सेफगार्ड होते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। जब सिचुएशन बदलती है तो सेफगार्ड भी हो सकता है कि बदल जाए। सिचुएशन चेंज होगी तो सेफगार्ड भी चेंज हो जाएंगे। सेफगार्ड जो है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन होते हैं। ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं है कि हम कोई एक लिस्ट याद कर लें और हर थ्रेट के केस में, हर सिचुएशन में उसी सेफगार्ड को अप्लाई करते रहे, ऐसा नहीं होगा। बल्कि सेफगार्ड क्या होते हैं, according to situation. Situation change होती है तो सेफगार्ड भी चेंज होते हैं। और दूसरी चीज, दूसरा कंसेप्ट जो इन वर्ड से समझने वाला है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन से, वो ये कि जो सेफगार्ड या कोर्स ऑफ एक्शन होते हैं वो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन है, अकॉर्डिंग टू थ्रेट नहीं है। यानी जब हम सेफगार्ड बताएंगे, कोर्स ऑफ एक्शन बताएंगे, तो सिचुएशन के लिहाज से, सिचुएशन से लिंक करके हम सेफगार्ड बताएंगे। ऐसा नहीं होगा कि अगर किसी एक सिचुएशन में दो सेफगार्ड है, सॉरी, किसी एक सिचुएशन में दो थ्रेट्स हैं, तो हम सेफगार्ड में ये बता रहे हो कि ये वाले तीन सेफगार्ड पहले वाले थ्रेट के हैं, बाद वाले दो सेफगार्ड दूसरे वाले थ्रेट के हैं। ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सेफगार्ड अकॉर्डिंग टू थ्रेट्स नहीं होते, सेफगार्ड्स अकॉर्डिंग टू सिचुएशंस होते हैं। इसीलिए जब मेंशन किया जाएगा किसी सिचुएशन में कि दो या तीन थ्रेट हैं, तो सेफगार्ड सबके इकट्ठे बताए जाएंगे, अलहदा अलहदा नहीं बताए जाएंगे कि इस थ्रेट के ये सेफगार्ड, इस थ्रेट के ये सेफगार्ड। अलहदा अलहदा क्यों नहीं बताए जाएंगे? इसलिए कि सेफगार्ड अकॉर्डिंग टू सिचुएशन होते हैं, अकॉर्डिंग टू थ्रेट नहीं होते। ये बात समझ आई? कहता है if a significant ethical conflict और थ्रेट can not be resolve, अगर कोई सिग्निफिकेंट एथिकल इश्यू हो जो रिजॉल्व नहीं हो सकता, सेफगार्ड से भी रिजॉल्व नहीं हुआ, तो फिर क्या करना चाहिए? Chartered accountant should consider withdrawal from engagement if possible and practical. उस सिचुएशन में चार्टर्ड अकाउंटेंट को विड्रॉ ही करना चाहिए। ठीक है, उस सिचुएशन में क्या करना चाहिए? विड्रॉ भी। अगर आप थोड़ा सा सोचे तो एग्जैक्टली यही अप्रोच आप एग्जाम क्वेश्चन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। वो कैसे? When faced in an ethical conflict, अगर एग्जाम में कोड ऑफ एथिक्स का क्वेश्चन आ जाए, a chartered accountant should identify threat. Student को क्या करना चाहिए? पहले थ्रेट्स लिखे, फिर क्या evaluate them whether significant और नॉट, फिर बताए, डिस्कस करे कि थ्रेट सिग्निफिकेंस है कि नहीं।
तीसरे नंबर पे and should apply safeguard according to situation, और सिचुएशन के लिहाज से बताए कि कौन कौन सा सेफगार्ड यहाँ पे अप्लाई होगा। यानी कोड ऑफ एथिक्स के क्वेश्चन में हमें मैक्सिमम कितनी चीजें डिस्कस करना होती हैं? तीन, threat, significance, safeguard. Threat, significance और सेफगार्ड। थ्रेट और सेफगार्ड तो तकरीबन हर क्वेश्चन में वो रिक्वायर करता है। सिग्निफिकेंस किसी क्वेश्चन में रिक्वायर करता है और किसी क्वेश्चन में रिक्वायर नहीं करता। तो अगर जी किसी क्वेश्चन में उसने सिग्निफिकेंस को रिक्वायर किया है, हम सिग्निफिकेंस वाले पॉइंट लिखेंगे कि जी सिग्निफिकेंस डिपेंड करती है वो पर्सन जो इन्वॉल्व हो रहा है वो कितना सीनियर है, और इसके अलावा नेचर ऑफ रिलेशनशिप क्या है, साइज ऑफ इन्वेस्टमेंट जो साइज ऑफ फाइनेंशियल इंटरेस्ट है वो क्या है, इन चीज़ों पे सिग्निफिकेंस डिपेंड करते हैं। लेकिन याद रखें सिग्निफिकेंस कभी वो रिक्वायर करता है, कभी रिक्वायर नहीं करता। तो जब रिक्वायर करेगा तब डिस्कस करेंगे, अगर रिक्वायरमेंट में सिग्निफिकेंस का वर्ड नहीं है हमने सिग्निफिकेंस को डिस्कस नहीं करना, ठीक है। और थ्रेट और सेफगार्ड ये तो हर क्वेश्चन में वो पूछता है। तो कुछ अंदाजा हुआ आपको कि प्रैक्टिकली हम एथिकल इश्यूज को कैसे रिजॉल्व करते हैं और एग्जाम में हमने कैसे रिजॉल्व करना है। चलिए अब आइए अपेंडिक्स वन की तरफ। सिचुएशन की तरफ चलने से पहले मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, आपको पता है हमेशा जैसे ही कोई केस स्टडी वाला चैप्टर आता है तो हम टॉपिक कंसेप्ट्स को समझने के बाद पहले फिर ये सीखते हैं कि एग्जाम में इसकी केस स्टडी आएगी तो किस तरह सॉल्व करना है हमने। तो कोड ऑफ एथिक्स की केस स्टडी के बारे में सुन लीजिए, आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अगर एग्जाम में कोड ऑफ एथिक्स का क्वेश्चन आया तो वो किस शक्ल का होगा, स्ट्रक्चर क्या होगा उसका। याद रखिए उसका स्ट्रक्चर एग्जैक्टली वैसा ही होगा जैसा कि companies act chapter six legal requirements वाली केस स्टडी का था, कि वो एक सिचुएशन क्वेश्चन बनाता है, उसमें एक दो या तीन सिचुएशन जो है वो डिस्कस करता है, बाद उसका चार या पांच भी करता है, ठीक है, लेकिन ज्यादातर वो दो तीन सिचुएशन डिस्कस कर रहा होगा। तो एग्जाम में I cap code of ethics में जब क्वेश्चन बनाएगा उसी तरह पार्ट ए बी सी करके कुछ सिचुएशंस को डिस्कस करेगा। हमने हर सिचुएशन को अलहदा आंसर करना है, पहली चीज ये, हर सिचुएशन को अलहदा आंसर करना है। फिर अगर उसने थ्रेट पूछे हैं, थ्रेट तो वो अक्सर पूछता है, थ्रेट को बताएंगे, सेफगार्ड को बताएंगे, अगर सिग्निफिकेंस पूछा है तो डिस्कस करेंगे, वरना सिग्निफिकेंस को डिस्कस नहीं करेंगे। और कोड ऑफ एथिक्स केस स्टडीज को सॉल्व करते एक चीज जहन में रखिएगा, पहले भी आपके साथ डिस्कस किया, बताइए आपको कि लीगल रिक्वायरमेंट तो सिर्फ पार्टनर्स के लिए होती हैं, लेकिन जो एथिकल रिक्वायरमेंट्स है कोड ऑफ एथिक्स की, ये सारी की सारी टीम के लिए होती है।
क्लियर हो गई यहाँ तक बात? चलिए अब इन सिचुएशंस को वन बाय वन डिस्कस करें। हम इनमें डिस्कशन हर सिचुएशन को पढ़ेंगे और फिर डिस्कस करेंगे कि इसमें थ्रेट क्या राइज होते हैं और सेफगार्ड क्या होने चाहिए। कुछ सिचुएशंस आपको रीडिंग के लिए दी गई थी, उन सिचुएशन में मैं सिर्फ आपसे प्रॉब्लम पूछूँगा, अगर प्रॉब्लम हुई तो उसको डिस्कस करेंगे, वरना आगे चलेंगे। और जो सिचुएशंस आपको होम असाइनमेंट के तौर पे नहीं दी गई थी उनको भी आज क्लास में डिस्कस करेंगे, लेकिन वो हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन होम असाइनमेंट में दी गई थी, sorry situation number one home assignment में सिचुएशन दी गई थी, इसमें कोई इश्यू हो तो पूछ लीजिए जी, वन बाय वन।
सर ये आपको तीसरा पॉइंट है, this is the work performed by relevant member, तो इसका मतलब वो पॉइंट हो सकता है।
Review the work performed by relevant member, यहाँ पे जो है ना बाय रेलिवेंट मेंबर, ये वाला लफ्ज ये वर्क परफॉर्म्ड जो है इसके साथ है, रिव्यू के साथ नहीं है। यानी वो ये नहीं कह रहा कि रेलिवेंट टीम मेंबर रिव्यू करेगा, वो कह रहा है कि जो रेलिवेंट टीम मेंबर ने वर्क परफॉर्म किया है उसका रिव्यू किया जाएगा। रिव्यू करेगा कोई एडिशनल बंदा, अलहदा से बंदा, ठीक है, लेकिन इसके काम का रिव्यू किया जाएगा जो रेलिवेंट टीम है। फर्ज कीजिए हमें पता चला कि audit के दौरान में किसी टीम मेंबर के पास क्लाइंट के शेयर्स हैं, हम पहली ऑप्शन क्या करेंगे, उसे कहेंगे कि भैया इन शेयर्स को डिस्पोज कर दीजिए। अगर वो डिस्पोज नहीं करता तो दूसरी ऑप्शन क्या होगी, हम उसे रिमूव कर देंगे। अब मुझे ये बताइए, उसने शेयर को डिस्पोज करने से पहले या रिमूवल से पहले जो भी काम किया हुआ है, क्या हमें तीन ऑप्शन दे रहा हूं। पहली ऑप्शन, हमें उस काम को स्ट्रेट अवे रिजेक्ट कर देना चाहिए, डिस्पोज कर देना चाहिए। दूसरा, हमें उस काम को एज इट इज एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। तीसरा, हमें ना तो एज इट इज एक्सेप्ट करना चाहिए ना एज इट इज रिजेक्ट करना चाहिए, बल्कि रिव्यू करवा लेना चाहिए उसके काम का। अगर उसने इंडिपेंडेंटली काम किया हुआ है तो एक्सेप्ट कर ले, वरना रिजेक्ट कर दे। तो ये क्या कर थर्ड, इसीलिए उसने तीसरे पॉइंट में ये कह रहा है कि उसका वो वाला काम जो उसने पहले किया है, डिस्पोजल या रिमूवल से पहले, उसके काम को रिव्यू कर दे, क्योंकि उस वक्त वो इंडिपेंडेंट नहीं था। क्लियर हो गया जी? और कोई क्वेश्चन? नहीं नहीं, फर्म से रिमूव क्यों करेंगे? नहीं नहीं, फर्म से रिमूव नहीं करेंगे, इतना बड़ा उसका गुनाह नहीं है। उसे सिर्फ एंगेजमेंट से रिमूव कर देंगे, किसी ऐसी दूसरी एंगेजमेंट पे भेज देंगे जि, जिस, जिस, जिसमें वो इंडिपेंडेंट है, क्योंकि करंट एंगेजमेंट के मुताबिक तो वो इंडिपेंडेंट नहीं रहा। ठीक है जी। जी और कोई क्वेश्चन? और कोई क्वेश्चन नहीं? सेकंड, टू में कोई प्रॉब्लम? टू में भी कोई प्रॉब्लम नहीं। थर्ड में कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं। फोर्थ में कोई प्रॉब्लम?
लास्ट पॉइंट, हाँ बिल्कुल, audit कमेटी असल में इंटरनल audit डिपार्टमेंट समझ लें उसको कहते हैं, वरना टेक्निकली फर्क है। इंटरनल audit डिपार्टमेंट थोड़ा जूनियर पोजीशन पे होता है, audit कमेटी उससे सीनियर, audit कमेटी में डायरेक्टर लेवल के लोग शामिल होते हैं। कहता है कि जी <coughs> ओवरड्यू फीस है, इनिशियल audit का केस क्या है वो तो समझ आ गया, हमने एक्सेप्ट ही नहीं करना अगर उसकी फीस पेंडिंग है। अगर रिकरिंग audit है तो इसमें हमारी पहली कोशिश ये होगी मैनेजमेंट से सीएफओ से कहे सर हमारी फी की पेमेंट तो रिलीज कर दें। अगर तो वो फी पे कर रहे हैं बहुत अच्छी बात, अगर वो फी पे नहीं करते तो आपको पता है साइकोलॉजिकली पार्टनर पे प्रेशर होता है कि ऐसा ना मैं मॉडिफाइड ओपिनियन दूं और मेरी फीस जो है वो, वो अभी पे ना करे, अभी पिछले साल की फीस पेंड। कहता है इस सिचुएशन में आप डायरेक्टर के साथ audit कमेटी के साथ डिस्कस करें कि सर हमारी फीस पेंडिंग है, मैनेजमेंट ने तो हमें वो जो है वो बहाने बना रही है, आप बताइए हमारे साथ पक्की बात कीजिए, एग्री कीजिए, टाइम बताइए कि ओपिनियन चाहे किसी भी किस्म का हम दें, आप एक महीने दो महीने तीन महीने बाद हमारी फीस पे कर देंगे, हमें एक बात बताइए, पक्की बात बताइए। अब यानी मैनेजमेंट से हट के हम हायर लेवल यानी audit कमेटी डायरेक्टर से कम्युनिकेट कर रहे हैं कि सर आप हमारे साथ हमें कंफर्म अपनी कमिटमेंट दीजिए, फीस कब पे करेंगे, और वो जो भी डेट हमें दें उसके बाद भी चांस है कि हो सकता है पार्टनर फी कलेक्शन फी रिकवरी को जहन में रख के क्लाइंट को कोई फेवर दे दे। इसीलिए उसके बाद भी बेहतर है कि आपने जो भी काम किया है audit उसका क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करवा लें, ताकि रिव्यू करने वाला तसल्ली कर ले कि आपने क्लाइंट को अनड्यू फेवर नहीं दी। इसीलिए अगर हमारी फीस पेंडिंग है, तीन चीजें बता रहा है, कह रहे अगर पिछले साल का audit हमने किया और फीस पेंडिंग है, पहली चीज क्लाइंट से कहें सर फीस क्लियर करें, फीस क्लियर नहीं करते तो क्या करें, audit कमेटी या डायरेक्टर उनसे कम्युनिकेट करें और उन्हें कहें कि सर हमें कंफर्म बात कीजिए, एग्री कीजिए कि कब पेमेंट करेंगे। और तीसरी चीज अपने वर्क का क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करवा लें। ठीक है, ये दूसरा और तीसरा पॉइंट उस सूरत में लिखना है अगर पिछले साल की फीस क्लाइंट पे नहीं करता। ठीक है, पहली कोशिश तो हमारी यही होगी ना फी पे हो जाए, नहीं करता तो फिर दूसरा और तीसरा। जी और कोई क्वेश्चन? वन बाय वन। जी
audit
audit कमेटी क्या क्या ये डायरेक्टर्स होते हैं। <clears throat> असल में ऑडिटर डायरेक्टली सारे डायरेक्टर के साथ डिस्कशन नहीं कर सकता, ठीक है, तो वो audit कमेटी के थ्रू करता है। audit कमेटी में भी चंद एक डायरेक्टर्स ही शामिल होते हैं जो समझ लीजिए बाकी के सारे डायरेक्टर्स के रिप्रेजेंटेटिव हैं। जी और कोई क्वेश्चन?
बात चार्टर्ड अकाउंटेंट।
इसके पास
नहीं नहीं, audit कमेटी से तो हम ये कह रहे हैं कि भैया कंफर्म कमिटमेंट दीजिए कि आप हमें फीस पे कर देंगे। अब एडिशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट को हम अपना काम चेक करवाने के लिए एंगेज कर रहे हैं, रिव्यू करने के लिए एंगेज कर रहे हैं, दोनों स्टेप्स डिफरेंट है। ठीक है, रिव्यू हम इसलिए करवा रहे हैं कि फीस तो अभी भी बाहर पेंडिंग है, तो मे भी अभी भी हम क्लाइंट को फेवर दे दें। जी, और
audit कमेटी और इंटरनल audit डिपार्टमेंट का रिलेशनशिप है।
ये भैया अभी मैंने बताया कि इंटरनल, देखिए अगर आप मेरे से टेक्निकल डिफरेंस पूछेंगे, टेक्निकली डिफरेंस तो है, लेकिन आपके सिलेबस की हद तक आपको बता रहा हूं, आपने इसी चीज को जहन में रखना है, इंटरनल audit फंक्शन और audit कमेटी एक ही चीज समझे, इसको एक ही चीज समझे, वरना इंटरनल audit डिपार्टमेंट थोड़ा जूनियर लेवल के लोग होते हैं और audit कमेटी डायरेक्टर लेवल के लोग होते हैं, वो ऊपर पोजीशन पे होते हैं। ठीक जी,
तो जो एडिशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट रिव्यू करेगा वो उसी फर्म का होगा या बाहर का?
देखिए वो नॉर्मली इंटरनल होता है, एक्सटर्नल तो icap करेगा ना। ठीक है, तो इंटर, अगर कहीं पे उसने सिर्फ क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू का वर्ड यूज किया है, ये नहीं बताया कि इंटरनल है कि एक्सटर्नल है, तो आपकी मर्जी है जो मर्जी करवा लें। ठीक है जी, तो यहाँ पे नॉर्मली जो quality control review firms code of ethics में करवाती है नॉर्मली, वो फर्म के अंदर ही किसी और पार्टनर या सीनियर बंदे से कहते हैं कि आके हमारा काम चेक कर लीजिए। फर्म से बाहर से किसी को इंगेज करेंगे तो जाहिर है उसे फिर पैसे देने पड़ेंगे, तो उससे बेहतर है फर्म के अंदर ही जो बंदे फारिग बैठे हैं उनसे काम करवा लें। जी, और कोई क्वेश्चन? चलिए नेक्स्ट, थर्ड फोर्थ होगी, फिफ्थ। फिफ्थ में कोई प्रॉब्लम? जी फिफ्थ में प्रॉब्लम है, डिस्कस, इसको डिस्कस कर देते हैं। फिफ्थ है accepting a fee lower than previous auditor, कि अगर आप प्रीडिसेसर ऑडिटर से कम फीस चार्ज करते हैं, जिसे कहते हैं अंडर कटिंग। जब ये कंसेप्ट डिस्कस हो रहा था थ्रेट्स की एग्जांपल में, तो आपको याद होगा उस वक्त मैंने आपको ये बताया था कि हम प्रीडिसेसर ऑडिटर से कम फीस चार्ज नहीं करते, ठीक है, उसके इक्वल या उससे ज्यादा फीस चार्ज, लेकिन आपको इसकी एक एक्सेप्शन बताई थी। आज वो एक्सेप्शन डिस्कस करने का टाइम आ गया, उस वक्त एक्सेप्शन डिस्कस नहीं की थी, सिर्फ ये बताया था एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन सुनिए, फर्ज कीजिए पिछले क्लाइंट हमारा एक बैंक है, उसकी पिछले साल हंड्रेड ब्रांचेस थी और उसकी फीस थी दस लाख। इस साल उसकी ब्रांचेस हंड्रेड ही हैं, फीस कर दी आठ लाख, क्या अंडर कटिंग है?
बिल्कुल है। अच्छा, अगर इस साल ब्रांचेस 80 हो गई, उसने कुछ 20 ब्रांचेस प्रॉफिटेबल नहीं थी, बंद कर दी, 80 हो गई और हमने फीस 8 लाख कर दी, बताइए क्या अब अंडर कटिंग है? अब अंडर कटिंग नहीं है। वो यही कहते हैं कि आप प्रीडिसेसर ऑडिटर से कम फीस चार्ज नहीं कर सकते। हाँ, जिस वक्त quantum and scope of work कम हो जाए तब कम फीस चार्ज कर सकते हैं। जब क्वांटम, क्वांटम का मतलब quantity of work, quantity of work and scope of work कम हो जाए तब कम फीस चार्ज कर सकते हैं, वरना नॉर्मली हम प्रीडिसेसर ऑडिटर से कम फीस चार्ज नहीं करते। ठीक है। और कहता है हाँ, एहतियातन आप अपने क्लाइंट को बता दीजिए कि सर ये जो हम कम फीस चार्ज कर रहे हैं ना, ये quantum and scope of work कम होने की वजह से कर रहे हैं, किसी और रीजन की वजह से नहीं कर रहे। और ये भी इंश्योर करना है कि अगर हम कम फीस चार्ज कर रहे हैं तो क्वालिटी कंप्रोमाइज ना हो। क्वालिटी कंप्रोमाइज ना हो, इसके लिए आपको एक तो अपना स्टाफ सारा वही रखना पड़ेगा जो कि अप्रोप्रिएट है। For example trainee student CA के, वो कोई आई कॉम बी कॉम के स्टूडेंट इंगेज नहीं करना है, और टाइम भी अप्रोप्रिएट देना है। ये ना हो कि अगर फीस कम चार्ज कर रहे हैं तो आप काम भी, प्रोसीजर भी कम परफॉर्म करें। कहता है ऐसे नहीं होगा, आपने कम फीस चार्ज कर सकते हैं सिर्फ एक केस में। किस केस में? Quantum and scope of work जब रिड्यूस हो जाए। इस सूरत में भी सेफ गार्ड के तौर पे आपने क्लाइंट को कम्युनिकेट करना है कि sir quantum and scope of work कम हुआ है, इस वजह से हम कम काम करें। क्लाइंट को अवेयर करें कि स्कोप ऑफ वर्क हमारा कम हो गया है। और दूसरा इंश्योर करने के लिए कि क्वालिटी पे कंप्रोमाइज नहीं किया, हमारा स्टाफ भी अप्रोप्रिएट होना चाहिए, हमने टाइम भी अप्रोप्रिएट एलोकेट करना। क्लियर हुई ये बात? तो ये अगर एग्जाम में पूछे कि क्या प्रीडिसेसर ऑडिटर से कम फीस चार्ज की जा सकती है, तो क्या लिखेंगे आप? हाँ की जा, और उसके बाद फिर स्पेशल पहले लिखेंगे इससे थ्रेट अराइज होता है, अंडर कटिंग नॉर्मली चार्ज नहीं करनी चाहिए, लेकिन अगर quantum and scope of work कम हो जाए तो चार्ज कर सकते हैं, प्रोवाइडेड ये दो सेफ गार्ड, सेफ गार्ड लिखेंगे जी। कोई क्वेश्चन इस पे, फिफ्थ सिचुएशन पे? देखिए कंपनी को लॉस हुआ है, इससे quantum and scope of work कम नहीं होता, क्योंकि इसका मतलब है एक्सपेंसेस की ट्रांजैक्शन रेवेन्यू से भी ज्यादा है। लॉस का मतलब ये, लॉस का मतलब ये नहीं होता कि जी रेवेन्यू बहुत कम हो गया, हो सकता है एक्सपेंसेस बहुत ज्यादा हो गए हो, तो हम एक्सेप्ट नहीं, हम, हम देखेंगे कि क्या quantum and scope of work reduce हुआ है कि नहीं। अगर quantum and scope of work reduce हुआ है तो फिर हम उसको रिड्यूस कर सकते हैं फीस, वरना नहीं कर सकते जी। और कोई क्वेश्चन?
ठीक है, लॉस अगर लॉस होने की वजह से क्लाइंट ने रिक्वेस्ट की है हमें कि सर फीस कम कर दीजिए, ठीक है। अच्छा एक चीज और, अगर क्लाइंट ने हमें रिक्वेस्ट की, एग्जाम में क्वेश्चन आया, मैं सबसे पहले देखूँगा रिक्वायरमेंट क्या है। अगर तो रिक्वायरमेंट कंपनीज एक्ट की है तो मैं कहूँगा कोई इशू नहीं है, कर सकते हैं, क्योंकि कंपनीज एक्ट आपको पता है फीस का कोई इशू डिस्कस नहीं करता। अगर वो कहता है कोड ऑफ एथिक्स के मुताबिक आंसर करे, फिर मैं कहूँगा कि कम फीस चार्ज करना अंडरकटिंग होती है, ये फीस चार्ज नॉर्मली नहीं करनी चाहिए कम फीस। हाँ, अगर quantum and scope of work reduce हो जाए फिर कर सकते हैं, और ये दो सेफ वर्ड है जी। नेक्स्ट सिक्स, सिक्स पे आइए। सिक्स में कोई प्रॉब्लम? सेल्फ, अच्छा फेमिलियरिटी थ्रेट समझ आ गया क्यों, इंटिमिडेशन थ्रेट भी समझ आ गया। सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट क्यों राइज हो रहा है? फैमिली या पर्सनल रिलेशनशिप की वजह से। देखिए ये नॉर्मली, अ, दो ज-, जिन केसेस में दो या तीन थ्रेट्स होते हैं ना, उनमें पहला थ्रेट सबसे अहम होता है, दूसरा या तीसरा थ्रेट निस्बतन कम सिग्निफिकेंट होता है, वो इनडायरेक्ट तरीके से क्रिएट हो रहा होता है। ये चीजें इनमें रखिएगा। यहाँ पे उसने तीन थ्रेट, फेमिलियरिटी थ्रेट के इंटिमिडेशन थ्रेट, ये तो हमें क्लियरली समझ आ जाते हैं। सेल्फ इंटरेस्ट है इसलिए देखिए, अगर हमारा रिलेटिव क्लाइंट पे काम कर रहा है और वो क्लाइंट से सैलरी ले रहा है, ड्राइव कर रहा है, तो देखिए जरा थोड़ा सा सोचे, वो घूम फिर के सारे सैलरी और बेनिफिट्स हमारे घर में ही आ रहे हैं, तो एक तरह से दूर दराज करके हम भी बेनिफिशियरी उसके बन जाते हैं। इसीलिए सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट भी राइज हो रहा है, क्योंकि फैमिली या पर्सनल रिलेशनशिप है ना। हमारे घर का अगर कोई immediate family member, close family member client पे काम कर रहा है, तो क्या हमें इनडायरेक्टली उसके फाइनेंशियल बेनिफिट्स ड्राइव नहीं हो रहे? क्योंकि at the end of the day तो हमारे घर में ही पैसे आ रहे हैं, तो इसीलिए सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट भी राइज हो रहा है। फैमिली या पर्सनल रिलेशनशिप की वजह से सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट भी राइज हो रहा है। जी,
सिग्निफिकेंस का कॉन्सेप्ट है, क्वालिटेटिव मेजर है क्वांटिटेटिव।
फेमिलियरिटी थ्रेट कहीं पे भी जो सिग्निफिकेंस का कंसेप्ट है वो फैक्ट्स पे बेस कर रहा होता है, फैक्ट्स पे। फैक्ट्स आपको क्वेश्चन में जब वो रिक्वायर करता है ना सिग्निफिकेंस डिस्कस करो, और फैक्ट्स आपको बताता है। जैसे अगर आपको सिग्निफिकेंस ऑफ थ्रेट की बात करेगा, जैसे इसी example family and personal relationship की एग्जांपल ले लेते हैं, अगर वो आपसे कहेगा मुझे इसमें सिग्निफिकेंस वैल्यूएट करके बता, तो आपसे कहेगा ये कि जो टीम मेंबर है उसके स्पाउस या उसका भाई या उसका दोस्त काम कर रहा है, स्पेसिफिकली नेचर ऑफ रिलेशनशिप बताएगा, फिर पोजीशन बताएगा दोनों की कि वो बंदा जो रिलेशन रिलेटिव है वो क्लाइंट में डायरेक्टर है या कि कोई एम्प्लॉय है। इससे भी हमें अंदाजा हो जाए, एक तो नेचर ऑफ रिलेशनशिप से पता चला भाई जितना क्लोज रिलेशनशिप सिग्निफिकेंस उतनी ज्यादा, भाई जितनी हायर पोजीशन सिग्निफिकेंस उतना ही ज्यादा। तो एक दो पॉइंट हमें हिंट्स क्वेश्चन में जरूर देगा जिससे हम इस नतीजे पे पहुँच जाएँगे कि सिग्निफिकेंस क्या है। ठीक है जी, जी और कोई क्वेश्चन?
नेक्स्ट सेवन, सेवन सिचुएशन में कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा, एक चीज ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे कुछ सिचुएशन में सेफगार्ड्स को डिस्कस करते हुए ब्रीफ स्टेटमेंट दी गई है ताकि हमारा कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। एग्जाम में आपने कोशिश करनी है कि इस ब्रीफ स्टेटमेंट, ये जैसे है रिमूव कंसर्न मेंबर, ये दो तीन अल्फाज में कंसेप्ट पॉइंट बताने की बजाय इसे कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म में डिस्कस करना चाहिए आपको। कंसेप्ट यही होगा, रिमूव कंसर्न टीम मेंबर, लेकिन इसको थोड़ा हम स्टेटमेंट फॉर्म में इंक्लूड करें। जैसे for example engagement partner should ensure that mister A, जिसका वो इंटरेस्ट बना रहा होगा, mister A is removed from current audit engagement. अब बात वही है जो दो तीन अल्फाज कह रहे हैं, लेकिन हमने उसे कंप्लीट स्टेटमेंट फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। तो कुछ सिचुएशंस में जहां पे दो तीन अल्फाज में वो कंसेप्ट बता देता है, जब हम एग्जाम में ड्राफ्टिंग कर रहे होंगे हमने कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म में आंसर करना होगा, कोशिश करनी होगी कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म में आंसर करें। अब अगला इशू, भाई हम कैसे कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म बनाएंगे? ठीक है, हमें तो नहीं बनाना आता कंप्लीट, इसको कन्वर्ट करना कंप्लीट सेंटेंस। देखिए जानबूझ के मैंने यहाँ पे दो तीन पॉइंट्स में बात छोटी करके रखी ताकि कंसेप्ट सिंपल रहे, आसानी से समझ आ जाए। अब जब आप वॉल्यूम टू की प्रैक्टिस करेंगे तो उसके जैसे सोल्यूशन जब देखेंगे तो साथ ही साथ आपको वहां पे कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म में ये स्टेटमेंट, ये कंसेप्ट मिल जाएगा। ठीक है, तो आपने जहां पे भी जो यहाँ पे ब्रीफ लिखा हुआ है तो इसका कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म देख लेना कि कैसे बना रहा है वो सोल्यूशन में, एग्जाम में उसी के मुताबिक आंसर करेंगे। ये बात समझ आई? चलिए सेवन में आप कह रहे हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है। एट, एट डिस्कस कर दें। चलिए एट को थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। कहता है firm prepares accounting records और financial statement of assurance client. मुझे बताइए accounting रिकॉर्ड में और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या फर्क है? ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, बुक्स ऑफ अकाउंट्स होते हैं जर्नल, लेजर, ट्रायल प्रिपेयर करना। फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब होता है इनकम स्टेटमेंट, बैलेंस शीट वगैरह और बाकी चीजें प्रिपेयर करना। अच्छा सुन लें, क्या हम क्लाइंट को book keeping services, accounting services, preparation of financial services provide कर सकते हैं? ये बेसिक क्वेश्चन है, इसका आंसर सुनिए। कहता है लिस्टेड कंपनी के केस में तो बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं कर सकते, अनलिस्टेड कंपनी के केस में प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन ये सेफगार्ड है। लिस्टेड कंपनी की यहाँ पे बात नहीं की हुई क्योंकि हमारे सिलेबस में लिस्टिंग रेगुलेशंस नहीं है, लेकिन आपको ये बात पता होनी चाहिए कि लिस्टेड कंपनी के केस में ये book keeping services, financial statements prepare करना मना है, नहीं प्रोवाइड कर सकते। अनलिस्टेड कंपनी के केस में ये सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन ये सेफगार्ड होंगे।
पहली बात समझ आ गई लिस्टेड और अनलिस्टेड का फर्क। आगे चलते हैं। अच्छा एक चीज और सुन लें, पास्ट पेपर में क्वेश्चन है, अभी भी शायद क्वेश्चन बैंक में होगा, वो मुस्तंसर के नाम से, उसमें वो कहता है कि जी एक लिस्टेड कंपनी है, उसने हमें कहा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर कर दो, क्या हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर कर देनी चाहिए? ये सात या आठ नंबर का क्वेश्चन था। इसका असल में आंसर जो है वो वन वर्ड आंसर यही है कि हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर नहीं करेंगे, हम financial statement prepare, one word answer यही है। लेकिन जब आप सजेस्टेड सॉल्यूशन देखेंगे तो उसमें उसने ये सारे सेफगार्ड लिखे हुए हैं। रीजन क्या है? हालांकि लिस्टेड कंपनी के लिए सर्विसेज प्रोवाइड करना ये मना है, ये वाली सर्विसेज, ठीक है, उसे असूली तौर पे उस क्वेश्चन में लिस्टेड के बजाय अनलिस्टेड का वर्ड इंक्लूड करना चाहिए था, ठीक है, या ये बताता ही ना कि कंपनी लिस्टेड है कि अनलिस्टेड, हम दोनों डिस्कस कर देते, ठीक है। लेकिन शायद उसने ये समझा कि स्टूडेंट को क्या पता कि लिस्टेड कंपनी के लिए मना है, स्टूडेंट के सिलेबस में कौन सी लिस्टिंग रेगुलेशन है। तो ये जब आप सोल्यूशन करेंगे, वो icap के अगर बुक से क्वेश्चन बैंक से ये क्वेश्चन करेंगे तो वहां पे लिस्टेड एंटिटी का वर्ड आएगा, हम उसको फिर काट के अनलिस्टेड कर देंगे ताकि हमारा कंसेप्ट ठीक रहे कि लिस्टेड कंपनी के केस में तो सर्विसेज प्रोवाइड नहीं की जा सकती है, अनलिस्टेड के केस में की जा सकती है। अब आगे चलते हैं, अनलिस्टेड के केस में इशू क्या है? पहला कंसेप्ट समझ आ गया, लिस्टेड नहीं प्रोवाइड कर सकते, अनलिस्टेड डिस्कस करने लगे हम। अनलिस्टेड में कहता है एक होती है रूटीन नेचर की एडवाइस लेना, क्लाइंट हमसे audit के दौरान में रूटीन नेचर की एडवाइस लेता है, कहता है वो आप क्लाइंट को प्रोवाइड कर सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। फॉर एग्जांपल क्लाइंट ने हमसे पूछा सर बताइए I S to में कौन सा मेथड अलाउड है इन्वेंट्री की वैल्यूएशन के लिए, क्या क्लाइंट को ये बता देना चाहिए? कहते हैं बता दें, ये रूटीन नेचर की एडवाइस है। उसे कहे सर फाइफो या वेटेड एवरेज अलाउड है, लाइफो जो है अलाउड नहीं है। लेकिन अगर क्लाइंट हमसे ये कहे सर फाइफो के मुताबिक इन्वेंट्री की वैल्यूएशन कर दीजिए, क्या ये काम करेंगे? ये अब रूटीन नेचर का नहीं रहा, ये तो अब मैनेजमेंट के करने वाला काम हम कर रहे हैं, ये तो मैनेजमेंट के बिहाफ पे अब हम काम कर रहे हैं, क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करना तो मैनेजमेंट का काम है। अगर क्लाइंट हमसे पूछे कि बताइए सर I S seven के मुताबिक कैश फ्लो बनाने का फॉर्मेट क्या है, इनडायरेक्ट मेथड का फॉर्मेट हमें बता दीजिए, क्या उन्हें फॉर्मेट बता देंगे? बता, ये रूटीन नेचर की एडवाइस है। लेकिन अगर क्लाइंट हमसे कहे सर कैश फ्लो स्टेटमेंट बना दीजिए, ये नहीं बनाएंगे। हम कहेंगे ये भैया आपकी जिम्मेदारी है, ये प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आ जाएगा। लिस्टेड कंपनी है तो बिल्कुल नहीं बनाएंगे, अनलिस्टेड है तो बना सकते हैं, लेकिन इसमें थ्रेट अराइज होगा, सेल्फ रिव्यू थ्रेट। उसके लिए हमें सेफ गार्ड अप्लाई करना पड़ेंगे। और सेफ गार्ड क्या है? वो कहता है सबसे पहले service should not be performed by assurance team member, यानी कह रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने वाले लोग अलहदा होंगे और उसके बाद जो audit करने के लिए आएंगे वो अलहदा होंगे, क्योंकि आप ही कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, वही फर्म, और वही फर्म उन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का audit भी कर रही है। तो कह रहा है पहला सेफ गार्ड तो है कि दोनों सेपरेट हो, भाई किसी ना किसी हद तक तो यहाँ पे सेल्फ रिव्यू थ्रेट कम हो जाता है। फिर क्या कहता है, managerial decision should not be made on behalf of client. जब आप क्लाइंट के बिहाफ पे accounting सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं तो मैनेजेरियल डिसीजंस हमने नहीं करने, मैनेजेरियल डिसीजंस हमने नहीं करने, मैनेजेरियल डिसीजन क्लाइंट करेगा। जैसे फर्ज कीजिए अगर हम क्लाइंट का accounting रिकॉर्ड प्रिपेयर कर रहे हैं, यानी जनरल लेजर ट्रायल, क्लाइंट हमें कहता है सर ये 10 लाख की डेप्रीसिएशन की एंट्री है, इसको रिकॉर्ड कर दीजिए, हम उसे जनरल लेजर ट्रायल में रिकॉर्ड कर देते हैं। क्या कोई मैनेजेरियल डिसीजन किया हमने? नहीं किया। लेकिन अगर क्लाइंट ये कहे सर हमारे फिक्स एसेट की डेप्रीसिएशन आप कैलकुलेट कर दीजिए और फिर आप ही रिकॉर्ड कर दीजिए, तो इसमें जो डेप्रीसिएशन कैलकुलेट करने वाला काम है ये मैनेजेरियल डिसीजन है। इसके लिए हमें लाइफ एस्टिमेट करनी पड़ेगी, वो तो मैनेजमेंट की जिम्मेदारी। अगर मैनेजमेंट हमें कहे सर ये प्रोविजन फॉर बैड डेट की अमाउंट है इसको रिकॉर्ड करें, क्या मैनेजेरियल डिसीजन है? नहीं। लेकिन अगर मैनेजमेंट हमसे कहे सर आप provision for bad debt estimate करके रिकॉर्ड करें, फिर मैनेजेरियल डिसीजन है इसमें। तो हमने मैनेजेरियल डिसीजन क्लाइंट के बिहाफ पे नहीं, in short practically client vouchers हमें दे देता बना के, हम उसे उठा उठा के जनरल लेजर ट्रायल में पोस्ट करते रहते हैं। वाउचर बनाना किसकी जिम्मेदारी है? वाउचर जो सोर्स डाटा होता है, वाउचर वो सोर्स डाटा होता है। आपने अभी शायद नहीं देखा होगा वाउचर कैसा होता है, लेकिन प्रैक्टिकली जब कभी कोई भी ट्रांजैक्शन जर्नल में रिकॉर्ड होती है पहले वो सोर्स डाटा बनता है, उसे वाउचर कहते हैं। वाउचर पे सारी मैनेजमेंट ने अपनी कैलकुलेशन वगैरह फाइनल अमाउंट्स दी होती हैं, उनको फिर हम उठा के जनरल लेजर ट्रायल। तो सोर्स डाटा किसने प्रिपेयर करना है? क्लाइंट ने। किसने अप्रूव करना है? क्लाइंट ने। अगर हम सोर्स डाटा प्रिपेयर कर रहे होंगे, एजम्पशंस हम बना रहे होंगे, तो हम मैनेजेरियल डिसीजन कर रहे हैं। ये फर्क समझ आया मैनेजेरियल डिसीजन का? फिर इसके बाद कह रहा है कि ट्रांजैक्शन में जितनी भी किस्म की चेंज होगी वो क्लाइंट ही अप्रूव करेगा, ठीक है। यानी फर्ज कीजिए हमने रिकॉर्ड कर लिया, उसके बाद क्लाइंट कहता है इसमें कोई एडजस्टिंग एंट्री पास कर दो, हम कहेंगे सर आप एडजस्टिंग एंट्री रिकमेंड कर दें, हम पास कर देते हैं, खुद से हम नहीं करेंगे।
क्योंकि वो मैनेजेरियल डिसीजन हो जाएगा। ये समझ आई बात? तो बताइए कि क्या हम अपने क्लाइंट्स को accounting record, book keeping services provide कर सकते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर कर सकते हैं क्लाइंट के बिहाफ पे? अगर तो लिस्टेड क्लाइंट है तो, अनलिस्टेड है तो, अनलिस्टेड में अगर रूटीन नेचर की एडवाइस है कोई इशू नहीं। अगर वो हमसे वो कहता है कि जी फॉर एग्जांपल हमारी पेरोल शीट प्रिपेयर कर दो, हमारी बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट्स वगैरह बना दो, वो काम तो उसकी जिम्मेदारी है। हमारी कैश फ्लो स्टेटमेंट प्रिपेयर कर दो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर कर दो, तो ये कौन से वाला काम हो जाएगा? ये हम इस पर थ्रेट राइज होगा। इसके सेफ गार्ड क्या होते हैं फिर? क्या क्लाइंट को book keeping, accounting services, financial statements prepare करके दे सकते हैं? अनलिस्टेड कंपनी के केस में दे सकते हैं। सेफ गार्ड क्या होंगे? सेपरेट टीम मेंबर्स होने चाहिए, क्लाइंट के बिहाफ पे मैनेजरियल डिसीजन नहीं करने, source data assumption client approve करे, अगर किसी किस्म की चेंज करवानी है वो भी क्लाइंट अप्रूव करे। जी
ये सेल्फ
सेल्फ रिव्यू थ्रेट ही आएगा, वही लिखा हुआ है, सेल्फ रिव्यू थ्रेट ही आएगा, बिल्कुल सेल्फ सही, सही सोच रहे हैं आप। इस ये सर्विसेज प्रोवाइड करने से सेल्फ रिव्यू थ्रेट ही राइज होगा। नहीं नहीं, सेफ गार्ड इसीलिए है कि जब हमारे टीम मेंबर आएंगे, अब देखें टीम हमने सेपरेट कर दी ना, तो किसी ना किसी हद तक तो सेल्फ रिव्यू थ्रेट कम हो गया। जी जी बिल्कुल, तो उससे भी सेल्फ रिव्यू थ्रेट बिल्कुल, इसीलिए इसीलिए देखिए वो एक सेफ गार्ड क्या है कि खत्म नहीं कर दिया उसने, उसने बाकी के भी सेफ गार्ड बताए, क्योंकि सिर्फ एक सेफ गार्ड से थ्रेट रिड्यूस नहीं होता। जी जी,
सर सेफगार्ड से थ्रेट एलिमिनेट हो सकता है।
सेफ गार्ड से थ्रेट एलिमिनेट हो सकता है, हो जाए तो बहुत अच्छी बात, लेकिन वो कहते हैं अगर ये रिड्यूस हो जाता है अप टू मिनिमम लेवल, ये भी एक्सेप्टेबल है, दोनों एक्सेप्ट। लाजमी नहीं कि सेफ गार्ड अप्लाई करने से थ्रेट सारे का सारा जीरो हो जाए, हो जाए तो अच्छी बात है, लेकिन कहते हैं अगर ये रिड्यूस टू मिनिमम लेवल हो गया तो ये भी एक्सेप्टेबल है। ठीक है, तो आपकी बात ठीक है कि सेफ गार्ड अप्लाई करने के बाद भी फिर भी कुछ ना कुछ तो थ्रेट बाकी रह गई, तो वो लेकिन एक्सेप्टेबल है। जी बिल्कुल,
सर जो मैनेजरियल डिसीजन है वो तो करते हैं क्लाइंट है ठीक है, वो हमें ये कह सकता है कि डेप्रिसिएशन आपने कैलकुलेट करना है, लेकिन अगर क्लाइंट हमें ये कहता है कि आप हमें एडवाइस दें कि डेप्रिसिएशन कैसे कैलकुलेट की जाए, तो हम उसको एडवाइस दें, फिर वो हमारी।
एडवाइस के मुताबिक अगर किया कि मैं अपना डिसीजन नहीं कर रहा हूँ, आपसे सिर्फ एडवाइस ली है, वैसे हो सकता है।
देखिए हो सकता है ये सजेशन या एडवाइस दे सकते हैं क्लाइंट के बिहाफ पे, डिसीजन नहीं करना। जैसे फर्ज कीजिए एक स्टूडेंट मेरे पास आता है, कहता है सर मेरा रिजल्ट आया, उसके बाद मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं कि मुझे अब इस अटेम्प्ट में कौन-कौन से पेपर उठाने चाहिए। अब मुझे बताइए क्या मुझे उसे सजेशन देनी चाहिए कि डिसीजन करना चाहिए? सजेशन देनी चाहिए। मैं सजेशन उसे दूंगा, लेकिन मैं उसे कह दूंगा भाई मेरे ख्याल में आपका रिजल्ट ये है, पिछला रिजल्ट ये है और आपकी तैयारी इस लेवल पे है, आपको ये फॉर एग्जांपल, अ, तीन सब्जेक्ट्स जो है सेलेक्ट करने चाहिए। लेकिन फिर मैं उसे कहूँगा कि है ये आपका डिसीजन। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, इस चीज़ से बचने के लिए कि कल को वो तीन पेपर दे, फॉर एग्जाम्पल उनमें पास नहीं हो पाता, तो वो मुझे आगे ना पकड़ दे, सर आपने कहा था तीन पेपर दीजिए, वो तो मेरे लिए बड़े मुश्किल हो गए थे। इसीलिए वो कहते हैं मैनेजेरियल डिसीजन हम कभी नहीं करते। मैनेजेरियल डिसीजन को मैं मजीद एक्सप्लेन करता हूँ नेक्स्ट सिचुएशन के साथ मिला के, सिचुएशन नंबर नाइन के साथ। वो कहता है temporary staff services are secondment, यानी लैंडिंग ऑफ स्टाफ। फर्ज कीजिए हम अपने बंदे को क्लाइंट के पास भेजते हैं तीन महीने के लिए, अब वहां पे जाके क्लाइंट के बिहाफ पे क्लाइंट के इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक काम करेगा। इसमें थ्रेट अराइज होता है, क्या? सेल्फ रिव्यू थ्रेट, कि जब हम उसके बाद उसे टीम का हिस्सा बना के भेजेंगे audit करने के लिए, तो इसमें हो सकता है कि वो सही तरीके से चेकिंग ना कर सके। इसके सेफ गार्ड क्या, सुनिए जरा। सेफ गार्ड वो दो बता रहा है उस वक्त जब हम अपना बंदा भेजेंगे क्लाइंट के पास उसके काम करने के लिए, लैंडिंग ऑफ स्टाफ के वक्त, और दो सेफ गार्ड बता रहा है उस वक्त के जब हम उसे एंगेजमेंट टीम का हिस्सा बना के audit करने के लिए भेजेंगे। ठीक है, दो चीजें। पहली चीज, जब हम उसे क्लाइंट के पास भेज रहे हैं, उसे दो नसीहतें, दो सेफ गार्ड क्या करेंगे। पहली चीज, हम उसे कहेंगे भाई तुमने क्लाइंट के बिहाफ पे मैनेजेरियल डिसीजंस नहीं करना है। मैनेजेरियल डिसीजन, जैसे हम उसे कहेंगे भाई फर्ज कीजिए अगर तुम्हें परचेज डिपार्टमेंट में काम करवाते हैं तुमसे, तो तुम ऐसा तो करो कि अगर कोई चीज मंगवानी है मार्केट से उसकी कोटेशंस इकट्ठी करो, उनको कंपैरेटिव फॉर्म में सामने रखो और फिर हायर मैनेजमेंट को दे दो कि सर आप डिसीजन करें कि किस सप्लायर से माल मंगवाना है। हमारे वाले मेंबर को ये डिसीजन नहीं करना चाहिए कि किस सप्लायर से माल मंगवाना है, वो बैकग्राउंड सर्च सारी कर लेगा, क्योंकि अगर वो ये डिसाइड करता है कि इस सप्लायर से माल मंगवाना है और बाद में फर्ज कीजिए वो सप्लायर माल महंगा बेचता है, बाद में पता चलता है सामान महंगा था, या वो कोई चीप क्वालिटी, घटिया क्वालिटी का सामान बेच देता है, तो क्लाइंट तो हमारे टीम मेंबर को पकड़ेगा या फिर हमें कहेगा कि सर आप लोग ये डिसीजन करते हैं और देखिए आप लोगों ने फ्रॉड कर दिया हमारे साथ, लगता है आप भी मिले हुए थे सप्लायर के साथ।
इसीलिए कभी भी, कभी भी याद रखें, हम लोग मैनेजेरियल डिसीजंस नहीं करते। और ये सिर्फ कोड ऑफ एथिक्स की बात नहीं है, ये पूरी जिंदगी का अपना असूल बना लें कि किसी के बिहाफ पे आपने डिसीजन नहीं करना। इसलिए कि लोगों की साइकी ये होती है, अगर वो डिसीजन सही साबित हो जाए ना तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, लेकिन अगर डिसीजन गलत साबित हो जाए अगर सारा कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। इसलिए हमारा प्रोफेशन हमें यहाँ पे क्या सिखा रहा है, कहने को छोटी सी बात है लेकिन ये असूल है जिंदगी का कि हमने कभी भी किसी के बिहाफ पे डिसीजन नहीं लेने, वरना वो डिसीजन अगर गलत हो गए सारी जिम्मेदारी हम पे आ जाएगी। पहली नसीहत हम उसको भेजते हुए क्या कर रहे हैं कि तुमने क्लाइंट के बिहाफ पे मैनेजेरियल डिसीजंस नहीं करने। दूसरी नसीहत हम कर रहे हैं क्लाइंट को, भैया ये बंदा हम भेज रहे हैं तुम्हारी सुपरविजन में, ये तीन महीने समझ लो कि इसका हमारे से ताल्लुक नहीं है, ये तुम्हारी डायरेक्शन तुम्हारी सुपरविजन में काम करेगा, इसलिए अगर इसने कोई गलती की काम के दौरान में तो वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है, वो तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम उसको सुपरवाइज करो, उसको ट्रेन करो, जो भी काम करवाना है, और उसके काम की चेकिंग करते रहो। ये दो सेफगार्ड किस वक्त के लिए हो गए? जब हमने उसको भेजना है क्लाइंट के पास टेम्परेरी स्टाफ सर्विस। अब वो फर्ज कीजिए तीन महीने के बाद वापस आ गया, अब क्या सेफ गार्ड है दो, अब audit करने के लिए जाना है, अब क्या सेफ गार्ड है? पहला, क्या पहला सेफ गार्ड अब इस वक्त के लिए एग्जाम में चारों लिखेंगे। अब पहला सेफ गार्ड क्या कि इस बंदे को टीम का हिस्सा ही ना बनाए, ये तो आइडियल सिचुएशन है। और अगर टीम का हिस्सा बनाते हैं, नेक्स्ट सेफ गार्ड, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को रीस्ट्रक्चर कर दें। रिस्पॉन्सिबिलिटी को रीस्ट्रक्चर करने का क्या मतलब है कि जिस काम में, जिस एरिया में इसे काम लिया गया था उस एरिया का audit इसको ना दें। अगर इसे परचेजेस में काम लिया गया था इसे, तो फिर इसे आप सेल्स का एरिया दे दीजिए, इसे एक्सपेंसेस का, फिक्स एसेट्स का एरिया दे दीजिए। ये होता है रिस्पॉन्सिबिलिटी रीस्ट्रक्चर करना। भाई बात को समझ आई? ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रीस्ट्रक्चर करने वाली बात शायद वो फैमिली या पर्सनल रिलेशनशिप वाली केस में भी थी कि अगर हमारे ट्रेनी स्टूडेंट का भाई जो है वो क्लाइंट में इन्वेंट्री मैनेजर है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को रीस्ट्रक्चर करें। मतलब पहली सिचुएशन तो ऑप्शन तो यह है कि उसे टीम का हिस्सा ना बनाए, अगर टीम का हिस्सा बनाना भी है तो उसे इन्वेंट्री का एरिया ना दे वेरीफाई करने के लिए, कोई और एरिया दे दीजिए। ये सिचुएशन क्लियर हुई? अब मैनेजेरियल डिसीजन वाला पॉइंट क्लियर है मेरे भाई? आगे चलते हैं नेक्स्ट, एक्चुअल और थ्रेटेंड लिटिगेशन, इसमें कोई प्रॉब्लम? एक्चुअल, हाँ, एक्चुअल लिटिगेशन, एक्चुअल लिटिगेशन का मतलब होता है केस दोनों के दरमियान में चल रहा है। थ्रेटन लिटिगेशन का मतलब हुआ है अभी केस चल नहीं रहा, क्लाइंट ने सिर्फ धमकी दी है। एक्चुअल और थ्रेटन, ये दोनों, ये फर्क है। लेकिन याद रखें हमारे लिए दोनों सिचुएशन में थ्रेट अराइज हो जाता है। अगर थ्रेटन लिटिगेशन हो उस सूरत में भी थ्रेट अराइज हो जाएगा।
इसमें सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट। अब देखें अगर क्लाइंट ने हमें धमकी दी कि रिमूव कर देगा वो हमें आइंदा से, तो हमें पैसे अपने हाथ से जाते हुए नजर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? इस वजह से सेल्फ हम उनको रोकने की कोशिश करेंगे, हम कहेंगे नहीं नहीं भैया ये हमारी फ्यूचर इनकम जो है हमारे हाथ से निकल जाएगी, इसके लिए हो सकता है क्लाइंट की बात मान लें। तो इसीलिए थ्रेट एंड लिटिगेशन में इंटिमिडेशन थ्रेट तो राइज हो ही रही है, साथ ही साथ सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट भी राइज हो रहा है। जी
इससे ऊपर सिचुएशन लॉन्ग था।
लोन स्टाफ क्या होता है? लोन स्टाफ उस बंदे को कहते हैं जो हमने उधार पे दिया हुआ है क्लाइंट को कि वो दो तीन महीने जो भी उसने उससे काम करवाना है वो करवा ले, उस बंदे को कहते हैं लोन स्टाफ। अब आप हैरान हो रहे कि वो तो हमने बताया था पैसे उधार दिए जाते हैं, ये बंदा उधार दिया जाता है, बंदा भी उधारा दिया जा सकता है, कोई इशू नहीं। ठीक, टेम्परेरी स्टाफ सर्विसेज इसी चीज का नाम है जी।
इस तरह जो इंटिमिडेशन थ्रेट के साथ हमेशा सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट आएगा।
नहीं, ये कोई रूल नहीं है, ये कोई रूल नहीं है, ठीक है, ये कोई रूल नहीं है जी, रूल है नहीं, ठीक जी। और कोई क्वेश्चन? और कोई क्वेश्चन? कंफर्म नहीं है कि होगा, किसी सिचुएशन में हो सकता है हो, किसी सिचुएशन में हो सकता है ना हो। आप ऐसा कीजिए, सिचुएशन सारी पढ़ लीजिए, क्या हर इंटिमिडेशन थ्रेट के साथ सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट आ रहा है? अगर हर सिचुएशन के साथ आ रहा है तो फिर हम इसको रूल बना लेंगे, लेकिन मेरा नहीं ख्याल हर सिचुएशन के साथ आ रहा है, इसलिए ये कोई रूल नहीं है जी। आ, ये फिफ्टीन सिचुएशन में देखें आ रहा है, फिफ्टीन में जी। चलिए टेन, टेन में कोई प्रॉब्लम नहीं है अब जी। जी
लिटिगेशन के अंदर क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू वो
थोड़ा ऊंची बोलिएगा मेरे भाई।
क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू ये इसके अंदर लिटिगेशन के अंदर भी होगा।
अब देखिए क्लाइंट ने हमें धमकी दी, क्या ये पॉसिबिलिटी है कि क्लाइंट की धमकी में आके हमने अपना हाथ जरा होला कर दिया हो, हमने सही तरीके से चेकिंग ना की हो, तो क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू से फ़ायदा ये होगा कि क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर वाला बंदा आके चेक कर लेगा कि हमारा कोई भी टीम मेंबर कहीं क्लाइंट की धमकी में आके उसने कोई प्रोसीजर कम तो नहीं परफॉर्म किया है, क्योंकि सीनियर पर्सन हो सकता है फिर भी क्लाइंट की धमकी के बावजूद भी इंडिपेंडेंटली काम करे, लेकिन जूनियर टीम मेंबर्स अपने आप को प्रेशराइज फील कर सकते हैं, इसीलिए क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करवा लेना चाहिए। क्वेश्चन इलेवन, इलेवन ने आपको रीडिंग के लिए नहीं गई थी, दी गई थी, अभी डिस्कस कर रहा हूँ। टैक्स रिटर्न प्रिपरेशन कहता है अगर हम क्लाइंट के बिहाफ पे टैक्स रिटर्न प्रिपेयर करते हैं इसमें कोई थ्रेट अराइज नहीं होता।
क्यों? क्योंकि टैक्स रिटर्न प्रिपेयर करना एक तो क्लाइंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्लाइंट, और दूसरा बड़ी बात यह कि एफबीआर के पास जब ये रिटर्न जाएगी, मुझे बताइए क्या एफबीआर एज it is इसको एक्सेप्ट कर लेगा कि वो अपनी रिकैलकुलेशन करेगा, अपनी इन्वेस्टिगेशन करेगा देखने के लिए कि टैक्स सही कैलकुलेट किया गया कि नहीं? बिल्कुल अपनी कैलकुलेशन करेगा। इसीलिए वो कहते हैं कि टैक्स रिटर्न अगर हम क्लाइंट के बिहाफ पे फाइल करते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, इसमें कोई थ्रेट अराइज नहीं होगा, क्योंकि एफबीआर इसकी इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन करता है। तो चूँकि इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन करना है तो हमारे प्रिपेयर करने से फिर कोई फर्क तो नहीं पड़ा इस एफबीआर को, तो क्लाइंट की टैक्स रिटर्न प्रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, प्रोबेबली हमारे सिलेबस में जितने भी थ्रेट्स, जितनी भी सिचुएशंस हैं, उनमें ये वाहिद सिचुएशन है जिसमें कोई थ्रेट अराइज नहीं होता। क्लियर हो गए? 12, if client offers gift, hospitality या प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट। अच्छा, गिफ्ट का मतलब तो समझ में आता है कि क्लाइंट ने गिफ्ट दे दिया हमें, बताइए हॉस्पिटैलिटी या प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट क्या होता है? दावत है, बिल्कुल, आओ भाई आपको खाना खिलाएं, तो क्या दावत पे चले जाएंगे क्लाइंट के साथ? बिल्कुल भी नहीं जाएंगे। एग्जाम में यही लिखना है, नहीं जाएंगे। क्लाइंट आपसे कहे सर आप लाहौर के बंदे कराची आए हैं, क्यों ना आपको बहरी जहाज की सैर करवाएं, आपने कहाँ देखा होगा बहरी जहाज, तो क्या बहरी जहाज की सैर करने चले जाएंगे? बिल्कुल भी नहीं। एग्जाम में यही लिखना है। ये है हॉस्पिटैलिटी ट्रीटमेंट। पीआईए का audit करने के लिए जाएंगे, पीआईए वाले कहेंगे सर हमारा एक रुपया भी नहीं लगना, आप हमारी एक फ्लाइट जा रही है दुबई, दो घंटे बाद वापस आ जाएगी, तो ऐसा कीजिए कि आपको टूर लगवा देते हैं दुबई का, तो क्या आप दुबई जाके फिर उसी फ्ला-, अगली फ्लाइट में वापस आ जाएंगे? नहीं, बिल्कुल भी। ये जी इसमें बारह हजार में तो आपने क्या जहाज खरीदने हैं बारह हजार? ये आपके खर्चे भी तो इतने ही होते हैं। तो आ, या, याद रखिए ये सारा प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट है, ये क्लाइंट से एक्सेप्ट नहीं करने हमने, कोई सिग्निफिकेंट गिफ्ट भी एक्सेप्ट नहीं करना या प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट भी एक्सेप्ट नहीं करना है। जो टीम मेंबर एक्सेप्ट करेगा इसका मतलब है वो बायस्ड हो गया, वो फिर हमारी टीम का हिस्सा नहीं रहेगा, वो टीम का हिस्सा नहीं रहेगा। जी ट्वेल्व में कोई प्रॉब्लम? ये बात समझ आ गई गिफ्ट वाली? आगे चलते हैं। Thirteen, purchase of goods and services from an audit client by the firm और टीम मेंबर, इसको हाईलाइट कीजिए, ये बहुत अहम सिचुएशन है। थर्टीन प्रीवियस भी सिचुएशन थी लेकिन रिसेंटली icap इसको बार बार टेस्ट कर रहा है। Purchase of good and services, मुझे ये बताइए इसका मतलब क्या हुआ? हम कोका कोला कंपनी का audit करने के लिए गए, क्या मैं कोक की audit के दौरान में कोक की बोतल खरीद के पी सकता हूं? ये है इश्यू परचेज ऑफ गुड का, purchase of good and services, ठीक है। ये वो कहता है कि आप अगर audit क्लाइंट से कुछ गुड या सर्विसेज खरीदते हैं, इससे थ्रेट अराइज होगा, सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट।
कहता है लेकिन इसकी सिग्निफिकेंस तीन चीजों पे डिपेंड करती है। अगर आपने तीन चीजें इंश्योर कर ली तो इसका मतलब है थ्रेट इनसिग्निफिकेंट है, आप खरीद सकते हैं चीजें, कोई प्रॉब्लम नहीं। पहली चीज क्या, हमने इंश्योर करना है कि जो चीज क्लाइंट से खरीद रहे हैं ये क्लाइंट का ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है, ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस। दूसरी चीज ये इंश्योर करनी है कि क्लाइंट से जो चीज खरीद रहे हैं वो मार्केट टर्म्स एंड कंडीशन पे खरीद रहे हैं। और तीसरी चीज, जो ट्रांजैक्शन है परचेज की ये इमटीरियल है दोनों के लिए, क्लाइंट के लिए भी ऑडिटर के लिए भी। अब मुझे बताइए, जब मैंने कोक की बोतल खरीदी, परचेज की, सौ रुपए की बोतल खरीदी, तीनों कंडीशन पूरी हो रही है। पहले, क्या ये क्लाइंट का ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है? क्या ये मार्केट टर्म्स एंड कंडीशन में ट्रांजैक्शन है? क्या ये दोनों के लिए ऑडिटर और क्लाइंट के लिए इमटीरियल है? तो फिर इसका मतलब है ये ट्रांजैक्शन में कोई थ्रेट अराइज नहीं होता। लेकिन फर्ज कीजिए अगर वो क्वेश्चन में ये कहता है कि हमारा एक क्लाइंट है, उसका प्लाजा एक बड़ा, उस प्लाजा है, उसके अंदर पचास ऑफिस हैं और वो हमारी फर्म को ऑफर करता है कि सर आप किराए पे रह रहे हैं, ऐसा कीजिए आप हमारे प्लाजा में एक ऑफिस ले लीजिए, अच्छी जगह पे आपको ऑफिस दे देंगे और आपसे बीस साल तक कोई किराया भी नहीं लेंगे। बताइए क्या इसमें थ्रेट अराइज होता है? Self interest threat. Significance discuss करते हैं। तीन चीजें अगर पूरी हो रही हैं तो फिर ये अलाउड हो जाएगी ट्रांजैक्शन, वरना अलाउड नहीं है। पहली चीज, क्या ये क्लाइंट का ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है? इसका जवाब है यस, ये ट्रांजैक्शन क्लाइंट के ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस ही है, क्लाइंट का काम ही यही है। दूसरी, क्या ये मार्केट टर्म्स एंड कंडीशन पे है? इसका जवाब है नहीं। तीसरी कंडीशन, क्या ये दोनों के लिए इमटीरियल है? क्लाइंट के लिए शायद इमटीरियल हो, फर्म के लिए इमटीरियल नहीं है, उसका कोई ऑफिस ही नहीं है। ये बात समझे? अगली एग्जांपल सुने। उसने कहा कि सिमिलर केस थे, लेकिन अब की बार अगली अटेम्प्ट में उसने कहा कि क्लाइंट आपसे मार्केट रेट पे रेंट चार्ज करेगा और आपकी फर्म के ऑलरेडी पच्चीस ऑफिसेज हैं पूरे पूरी कंट्री में। अब बताइए क्या ये सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट तो फिर भी हमने लिख दिया परचेज ऑफ गुड्स से राइज होता है। अब आते हैं सेफगार्ड या सिग्निफिकेंस की तरफ। क्या इस सिचुएशन में अब की बार ये क्लाइंट का ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है? यस। क्या मार्केट टर्म्स एंड कंडीशन में ट्रांजैक्शन है? यस। क्या ये इमटीरियल है दोनों के लिए? बिल्कुल, क्लाइंट के लिए भी इमटीरियल, हमारे लिए भी इमटीरियल है। हमारे लिए अब कैसे इमटीरियल है? क्योंकि ऑलरेडी हमारे पच्चीस तीस ऑफिसेज हैं, हमें एक ऑफिस से क्या फर्क पड़ेगा? तो इस सूरत में ये अलाउड है। ये फर्क समझ आया? icap ने केस स्टडी में शायद क्वेश्चन बैंक में भी है, उसने कहा कि आपका एक क्लाइंट है होटल चेन, मुल्क के हर बड़े शहर में उसके होटल, और आपके पार्टनर जब कभी किसी काम की गर्ज से उस शहर में जाते हैं तो उसी क्लाइंट के होटल में स्टे करते हैं।
बताइए इसमें कोई इश्यू राइज होता है? बिल्कुल। पहले हम लिखेंगे ये परचेज ऑफ सर्विसेज वाला केस हो गया, गुड्स की बजाय सर्विसेज वाला, इससे सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट क्रिएट होता है। फिर उसके बाद कहेंगे अगर तीन कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं तो कोई इशू नहीं है, ट्रांजैक्शन की जा सकती है। तीन कंडीशन कौन सी है? पहली, क्लाइंट का ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस जो कि उसने क्वेश्चन में लिख दिया कि है, होटल चेन है, होटल सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। फिर उसके बाद उसने बाकी दो कंडीशन के बारे में क्वेश्चन साइलेंट था, तो हमने कहा अगर तो जो पार्टनर स्टे करते हैं वो मार्केट टर्म्स एंड कंडीशन पे स्टे करते हैं, और जो मैग्नीट्यूड ऑफ ट्रांजैक्शंस है, साइज ऑफ ट्रांजैक्शन है, वो बहुत ज्यादा नहीं है, मटेरियल नहीं है, तो फिर तो ये ट्रांजैक्शन वैलिड है, स्टे कर सकते हैं, वरना दूसरी सूरत में इन्हें स्टे नहीं करना चाहिए होटल में। कुछ क्लियर हुआ ये purchase of good and service वाला? इसको हाईलाइट कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है जी। बरोबर।
Sir audit fees in cash हो ये लाजमी है?
Audit,
audit fees in cash हो, कैश की फॉर्म
हाँ कैश की फॉर्म में ये जरूरी है, कहीं लिखा तो नहीं हुआ लेकिन नॉर्मली कैश की फॉर्म में एक्सेप्ट करते हैं हम। यहाँ कैश से मुराद चेक भी है, कैश से मुराद चेक भी है, नॉर्मली कैश की फॉर्म में एक्सेप्ट करते हैं।
मटीरियल हम पूरी अपनी जजमेंट के ऊपर करेंगे कि इमटीरियल।
इमटीरियल या मटेरियल अगर उसने क्वेश्चन में डिस्कस नहीं किया हुआ तो आपको पता है हम फिर इफ करके आंसर करते हैं कि if material तो फिर ट्रांजैक्शन नहीं हो सकती, इफ इमटीरियल तो फिर हो सकती है। 14, business relationship between firm or team member and client or management. Business, अच्छा बिजनेस रिलेशनशिप को समझ लीजिए। बिजनेस रिलेशनशिप, ये जो ऑडिटर audit करता है, ऑडिटर ऑडिटर है, क्लाइंट क्लाइंट है। Auditor client relationship business relationship नहीं है, ये प्रोफेशनल रिलेशनशिप है। बिजनेस रिलेशनशिप क्या है कि audit फर्म या उसका कोई पार्टनर क्लाइंट या उसके किसी एम्प्लॉय से मिलके कोई साइड बिजनेस कर रहा हो, ठीक है। जैसे फर्ज कीजिए दोनों ने अपनी लादा से पार्टनरशिप बनाई है, कोई कंसल्टेंसी फर्म है, तो ये होगा बिजनेस रिलेशनशिप, ठीक है। एक क्वेश्चन में उसने डिस्कस किया, उसने कहा क्लाइंट सॉफ्टवेयर बनाता है और आपकी फर्म उस सॉफ्टवेयर की जो आफ्टर सेल सर्विस और ट्रेनिंग है वो प्रोवाइड करती है, और कस्टमर्स को एक दोनों चीजें यानी software plus training services single package के तौर पे सेल की जा रही है। बताइए क्या ये बिजनेस रिलेशनशिप आ गया कि नहीं आ गया? बिल्कुल। तो जो भी जॉइंट वेंचर हैं, जो भी आप इकट्ठे बिजनेस कर रहे हैं, वो सारे के सारे बिजनेस रिलेशनशिप में आएंगे।
और बिजनेस रिलेशनशिप में as usual self interest threat जो है वो अराइज होता है बिजनेस रिलेशनशिप में, और इंटिमिडेशन थ्रेट भी। वो कह रहा है अगर ये इनसिग्निफिकेंट है कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर ये सिग्निफिकेंट है तो आपको ये ट्रांजैक्शन रिड्यूस कर देनी चाहिए, या जो बंदा इन्वॉल्व है, फॉर एग्जांपल फर्म में से जो मैनेजर या पार्टनर इन्वॉल्व है उसको रोटेट कर दे, दूसरे पार्टनर को ले आए या मैनेजर को ले आए। और अगर रोटेट नहीं कर सकते तो फिर विड्रॉ कर लें। जैसे अगर फर्म की, इंडिविजुअल की नहीं, फर्म का बिजनेस रिलेशनशिप है क्लाइंट के साथ, तो फिर इंडिविजुअल को रोटेट करने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि थ्रेट तो फर्म की वजह से राइज हो रहा है, फिर विड्रॉल ही वाहिद ऑप्शन बचती है। जी, क्लाइंट से हम रॉ मटेरियल परचेज कर, तो वही purchase of good and service वाला रूल लगेगा। हाली पार्टनर भी करता है फिर भी यही रूल लगेगा। उस सूरत में हम कहेंगे कि जी पार्ट-, तीन कंडीशन देखेंगे, कंडीशन फुलफिल होती हैं तो ठीक, वरना इस पार्टनर को चेंज कर देंगे। जी हाँ, कोड ऑफ एथिक्स की सारे के सारे टीम मेंबर पे लगेगा। फर्म ने भी अगर याद रखे, फर्म ने भी पार्टनरशिप, फर्म ने भी चीजें परचेज की हैं, उस सूरत में भी थ्रेट राइज होगा, लेकिन उस सूरत में फिर हम टीम मेंबर्स को चेंज करने की बात नहीं करेंगे, बल्कि फर्म के विड्रॉल की बात करेंगे। नेक्स्ट, जी जी, बिजनेस रिलेशन नहीं, नहीं सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट है, बिजनेस रिलेशनशिप है, पर्सनल रिलेशनशिप नहीं है, बिजनेस रिलेशनशिप है।
क्लोज रिलेशनशिप नहीं हो जाएगा जब वो बिजनेस कर रहे हैं आपस में।
नहीं नहीं, वो उनका बिजनेस किस बेसिस पे है, वो पैसों की बेसिस पे है, वो रिश्तेदारी थोड़ी है उनकी आपस में, तो बिजनेस कर रहे हैं, वो रिश्तेदारी तो नहीं बनी उनकी। जी, फिफ-, इसके बाद 15, 16, 17 ये आपको रीडिंग के लिए दिए थे, इनमें भी प्रॉब्लम। 50 वाले में इंटिमिडेशन थ्रेट कैसे अराइज होता है, former member of the firm joins client as director office. ये प्रोविजन सुन लीजिए, असल में बनी किस लिए थी ये जो 15 वाली सिचुएशन है, फर्म ये ओरिजिनली ये पार्टनर के लिए बनी थी, लेकिन आपको पता है कि जो चीज भी कोड ऑफ एथिक्स में आ जाए वो फिर पूरी टीम पे अप्लाई होती है। नॉर्मली फर्म्स में पार्टनर की एक एज होती है रिटायरमेंट की, जिसके बाद उसको रिटायर कर दिया जाता है। फॉर एग्जांपल 50, 55, 60, फर्म की अपनी पॉलिसी पे डिपेंड करता है। मुझे ये बताइए, अगर कोई एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है और उसने 25-30 साल फर्म में काम किया है और फिर एज पार्टनर, पार्टनर लेवल पे काम किया है, जब उसकी एज 55 हो गई, उसको रिटायर कर दिया गया, तो आप बताइए क्या इस कैलिबर का बंदा अब घर चला जाएगा, घर जाके सुकून से बैठ जाएगा? नहीं, वो नहीं, बिल्कुल, बल्कि क्लाइंट जो है वो इस तरह के लोगों को ढूंढ रहा होता है जो एक्सपीरियंस हो। तो नॉर्मली कोई ना कोई क्लाइंट उन्हें अपने कंपनी में as director, chief executive, CFO या किसी और अहम पोजीशन पे उसको हायर कर लेता है, अपॉइंट कर लेता है।
अब हमारा पार्टनर फर्म से निकल के गया क्लाइंट पे। जरा थोड़ा सा सोचिए, क्लास में अगर फर्ज कीजिए मैं आपको कोई सजा देता हूँ, मैं कहता हूँ भाई खड़े हो जाओ, और खड़े हो जाओ, तो भाई खड़े हो गए, बैठ जाओ, मेहरबानी आपकी। अब मुझे ये बताइए, फर्ज कीजिए कि इनके दिल में मेरे लिए रिस्पेक्ट है कि नहीं सर ने कहा है, चाहे कोई रीजन नहीं भी है, मुझे नजर, सर ने कहा है तो सर की बात माननी है। अब मुझे बताइए, फर्ज कीजिए सेशन खत्म हो जाता है, कल को ये मुझे इधर उधर कहीं चलते फिरते नजर आते हैं और मैं इन्हें कोई अपना छोटा सा काम कहता हूँ, मैं कहता हूँ यार ये साथ वाली दुकान से ये चीज़ पकड़ लाओ, क्या ये मुझे रिफ्यूज कर देंगे? प्रोबेबली नहीं करेंगे, क्योंकि एक इमेज जो बना होता है ना वो बाद में भी कंटिन्यू रहता है, बाद, बाद में भी उसी तरह अगर एक पार्टनर जो फर्म में, अब मुझे बताइए फर्म में वो पार्टनर उन जूनियर के साथ क्या सलूक करता होगा, ये आपको पता चलेगा फर्म में जाके, ठीक है। लेकिन एक जूनियर के जहन में जो पार्टनर का इमेज बना हुआ है कि ये बंदा बड़ा सख्त है, इसके सामने जाए तो ये क्लास करता है, और फिर ये इमेज भी होता है कि प्रोफेशनली हमसे कई गुना ज़्यादा कॉम्पिटेंट है। क्या जब पार्टनर फर्म को छोड़ के क्लाइंट का हिस्सा बनेगा, अब यहाँ से जो भी टीम जाएगी डेफिनेटली उसकी जूनियर होगी, क्या वो साइकोलॉजिकली अपने आप को अंडर प्रेशर फील करेंगे जब उसको फेस करेंगे, उसके साथ आर्गूमेंट करेंगे? बिल्कुल इस साइकोलॉजिकल प्रेशर की वजह से उन्होंने कहा इंटिमिडेशन थ्रेट अराइज होता है। वो पार्टनर अपनी प्रीवियस पोजीशन की बेस पे करंटली भी टीम को इंटिमिडेट कर सकता है, प्रेशराइज कर सकता है। क्लियर हुई ये बात? मॉडिफाई the audit plan, ये क्या है? अब देखिए पार्टनर जो है वो पहले हमारा बंदा था, अब चला गया वो क्लाइंट का बंदा। वो आपने मुहावरा सुना, घर का बेदी लंका ढाए, ठीक है, ये हमारे घर का बेदी है। अगर ये लंका ढाना चाहता है ना, यानी फ्रॉड करना चाहता है, तो क्लाइंट में इससे बेहतर बंदा और कोई भी नहीं, क्योंकि इसको पता है कि ऑडिटर किस तरीके से काम करते हैं, कौन-कौन सी चीज़ों को चेक करते हैं और कौन-कौन सी चीज़ों को चेक नहीं करते। तो ये चूंकि हमारे सारे दाव पेच गुर सारे सीखे हुए हैं इसने, तो ये आइडियल पर्सन होगा जो क्लाइंट पे जाके फ्रॉड कर सकता है। तो अब हमारे पास क्या, अब जाहिर है हमने भी तो अपना कुछ audit करना है, अपने audit प्रोसीजर को अनप्रिडिक्टेबल रखना है। तो कैसे रख सकते हैं अनप्रिडिक्टेबल? हम अपने audit प्लान को चेंज कर देंगे, मॉडिफाई कर देंगे। यानी पिछले सालों में जो प्रोसीजर परफॉर्म करते थे, जो सैंपल सिलेक्शन मेथड हुआ करते थे हमारे, हम उनको चेंज कर देंगे। ये कह रहे हैं मॉडिफाई the audit plan. जी मेरे भाई,
इंटिमिडेशन थ्रेट आ गया।
जी बिल्कुल आगे।
तो सर अगर ये रिमूव नहीं होता तो हम रिफ्यूज कर सकते हैं।
हाँ रिफ्यूज कर सकते अगर रिमूव नहीं होता सेफ गार्ड से।
फिर सर सेल्फ इंटरेस्ट पे तो आ गया।
नहीं नहीं, अच्छा अच्छा बात सुन लें, अगर आप इस तरह सोचेंगे ना, कड़ी से कड़ी मिलाएँगे तो फिर हर सिचुएशन में हर थ्रेट आ जाएगा। कोई भी सिचुएशन आप मुझे दे दें, मैं कड़ी से कड़ी मिला के हर सिचुएशन में हर थ्रेट, आपने इतना दूर तक नहीं सोचना, ठीक है, इतना दूर तक नहीं सोचना, उस तरह हर सिचुएशन में हर थ्रेट आ जाएगा, इतना ज्यादा नहीं सोचना। audit इतना मुश्किल नहीं है ना, इतना डिटेल में जाना है हमने, ठीक है भाई। जितने थ्रेट लिखे हुए हैं उतने समझ आ गए आपको, बस इससे आगे नहीं सोचना हमने। नेक्स्ट 18, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। अच्छा ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। ये इसके एक दो दफा क्वेश्चन उसने पूछे हुए हैं, बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे हुए, लेकिन ये टेक्निकल कंसेप्ट आपको एक्सप्लेन करता हूँ। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब क्या है? इसका लफ्जी मतलब है मुफादात का टकराव। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट दो सिचुएशन में राइज होता है, जरा गौर से सुनिएगा। पहली सिचुएशन, अगर हमारा audit फर्म का इंटरेस्ट हमारे किसी क्लाइंट के इंटरेस्ट के अगेंस्ट हो, यानी हमारा फायदा हो क्लाइंट का नुकसान, और क्लाइंट का फायदा हो रहा है तो हमारा नुकसान, यह भी कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। ये कैफ लेवल पे नहीं पूछता, ये सी फैब लेवल पे पूछता है। कैफ लेवल पे क्या पूछता है? जब हमारे दो क्लाइंट हैं, उन दोनों का आपस में कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ये हमारा कैफ लेवल पे सिचुएशन पूछेगा। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब क्या है? हमारे दो क्लाइंट हो, उन दोनों का इंटरेस्ट आपस में कंफ्लिक्टिंग हो। अब जैसे फर्ज कीजिए, छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। अब भाई हमारी फैमिली में हमारे चचा और ताया की फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के लिए लड़ाई हो गई। अब बताइए अगर आप ताया के घर जाएँगे तो चचा क्या समझेंगे? ये मेरे खिलाफ हो गया, हालाँकि आप नहीं भी हो, यही सोचेंगे ना। उसी तरह अगर हमारे दो क्लाइंट आपस में उनका कंफ्लिक्ट है, कोई कंपेटिटर है दोनों, एक कोक है एक पेप्सी, बताइए क्या एक फर्म साइमल्टेनियसली कोक और पेप्सी दो कंपेटिटर क्लाइंट का audit कर सकती है? अबे कर सकते हैं, लेकिन थ्रेट अराइज होता है, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, कॉन्फिडेंशियलिटी का भी थ्रेट अराइज होता है कि एक फर्म समझ सकती है कि आप उसकी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन दूसरी कंपनी को डिस्क्लोज ना कर दें, ठीक है, तो ये कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ठीक है। दूसरी एग्जांपल सुने, अभी icap के क्वेश्चन बैंक में केस स्टडी में एग्जांपल है दूसरी। एक क्लाइंट, आपके दो क्लाइंट है, दोनों कंपेटिटर नहीं है, आपने बताना है कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्रिएट होता है कि नहीं सिचुएशन में। दो क्लाइंट दोनों कंपेटिटर नहीं है, एक क्लाइंट होटल है और दूसरा क्लाइंट जो है वो फूड सप्लाई करता है। एक दिन क्या हुआ, होटल में खाना खाने से कुछ गेस्ट थे, उनकी तबीयत खराब हो गई। अब गेस्ट जो थे जिन्होंने खाना खाया था उन्होंने केस किया होटल पे कंपनसेशन के लिए। होटल ने फिर केस किया उस फूड सप्लायर पे 50 मिलियन का। ये रेंट पे ये केस पेंडिंग है। आप दोनों कंपनीज के ऑडिटर हैं, होटल के भी और फूड सप्लायर के भी। फूड सप्लायर के audit के दौरान में आपको पता चला कि उन्होंने 30 मिलियन की प्रोविजन रिकॉर्ड की। आपने पूछा सर ये प्रोविजन क्यों रिकॉर्ड की? उन्होंने कहा सर जो खाना सप्लाई किया था ना हमारी गलती नहीं थी उसमें, लेकिन चूँकि हम इस बिजनेस रिलेशनशिप को सिक्योर करना चाहते हैं, आगे लेके चलना चाहते हैं, तो लॉन्ग रन फ्यूचर को सामने रखते हुए हम 30 मिलियन पे करने को तैयार हैं।
अब जब आप होटल का audit करने के लिए गए तो देखा उन्होंने कोई रिसीवेबल रिकॉर्ड नहीं किया हुआ। क्या होटल वालों को चुपके से कह देंगे सर वो दूसरी पार्टी तीस मिनट पे करने को तैयार है, रिसीवेबल रिकॉर्ड कर लें ताकि इधर का पेबल उधर का रिसीवेबल रिकनसाइल हो जाए, <laughs> हमारे लिए आसानी हो जाए ना। क्या ये कहेंगे इनको? नहीं कहेंगे। कॉन्फिडेंशियलिटी प्रिंसिपल, ये कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट अराइज होता है। अगर आप एक का फायदा करते हुए उसे इंफॉर्मेशन दे देते हैं तो इससे दूसरे का नुकसान हो, ये कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। अब बताइए इस कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में कॉन्फिडेंशियलिटी लीक ना हो जाए, इस इशू को एड्रेस करने के लिए हमारे प्रोसीजर क्या हो सकते हैं? वो कहता है प्रोसीजर ये हो सकता है, सबसे बेहतर प्रोसीजर, और दोनों टीम्स को सेपरेट कर दो, दोनों टीम्स को सेपरेट कर दो। और फिर ये जो ऑफिस में इन, इनके दरमियान में एक जगह बड़ा अच्छा वर्ड उसने यूज किया है, दरमियान में चाइनीज वॉल बिल्ड कर दो। अच्छा, चाइनीज वॉल बिल्ड का मतलब क्या है? वो कहता है इनका आपस में इंटरेक्शन खत्म कर दो। चाइनीज वॉल का मतलब इनका आपस में इंटरेक्शन खत्म कर दो, यानी ऑफिस में जिस दिन एक टीम आए उस दिन दूसरी टीम ना आए जब तक audit चल रहा है। जो डॉक्यूमेंट्स हम ऑफिस में रख रहे हैं उन्हें लॉक में रखा जाए, हर क्लाइंट की फाइल दूसरी टीम को एक्सेसिबल ना हो। अगर आप IT system use कर रहे हैं, सॉफ्ट फॉर्म में फाइल्स मेंटेन कर रहे हैं, तो फाइल्स को पासवर्ड लगाएं। और फिर वो भाई हंस रहे हैं, कह रहे हैं सर जितनी मर्जी आप कंडीशन लगा लें, Facebook तो फिर भी है, व्हाट्सएप तो फिर भी है, कम्युनिकेशन तो फिर भी हो सकती है। तो उन्होंने कहा फिर एग्रीमेंट लीजिए, रिटर्न फॉर्म में बयान हल्फी लें दोनों टीम के मेंबर से कि जब तक audit चल रहा है एक दूसरे से इंटरेक्शन मिनिमम रखेंगे, कोई कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करेंगे। ठीक है, मीटिंग रेट। अब एक स्टूडेंट था, वो आपको पता है हर क्लास में कोई ना कोई स्टूडेंट होता है जो टीचर से भी दो हाथ आगे सोच रहा होता है। वो कहता है अच्छा सर सारी बात कर दी आपने टीम सेपरेट करने की, अगर फर्ज कीजिए कोक और पेप्सी दो क्लाइंट है और मियाँ बीवी है, हस्बैंड कोक का audit कर रहा है, वाइफ पेप्सी का, आप क्या करेंगे? तो मैंने कहा समझ तो तुम गए हो क्या करें जी। चलिए नाइनटीन, नाइनटीन एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट के बारे में सुन लें। आपको एक लेक्चर में ये डिस्कस किया था, हमने ये डिस्कस किया था एक लेक्चर में कि जो कंपेटिटर्स होते हैं एक दूसरे के क्लाइंट घेरने के लिए उनके पास दो स्ट्रेटजी होती हैं बड़ी, एक प्राइस वार और दूसरा एडवर्टीजमेंट। प्राइस वार को रोकने के लिए icap की रेगुलेशन मैंने आपको बता दी, अंडर कटिंग वाली। एडवर्टीजमेंट को रोकने के लिए भी icap ने कुछ रेगुलेशंस इशू की है। रेगुलेशन जरा समझिएगा।
पहली बात वो आप मुझे बताइए, लोग फर्म कंपनी, आपने शायद दुनिया में हर चीज की एडवर्टीजमेंट होती देखी होगी, लेकिन सीए फर्म्स की एडवर्टीजमेंट ना कभी किसी टीवी पे, ना रेडियो पे, ना अखबार में कभी नहीं देखी सुनी होगी। क्यों भला? उसकी रीजन आप बताने जा रहा हूं आपको क्यों। मुझे बताइए, कंपनीज एडवर्टीजमेंट करती हैं तो क्यों करती हैं? सेल बढ़ाने के लिए, क्लाइंट अट्रैक्ट करने के लिए। icap ने पहली बात शुरू ही यहां से की। उसने कहा एडवर्टीजमेंट के जो क्लाइंट सोलिसिटेशन के लिए, क्लाइंट को एक्वायर करने के लिए कोई भी सीए फर्म एडवर्टीजमेंट नहीं करेगी, नहीं करेगी। यानी आसान अल्फाज में कोई भी फर्म अपनी मशहूरी नहीं करेगी ताकि क्लाइंट उसके पास आए। तो हमने कहा अच्छा, तो फिर एडवर्टीजमेंट का मकसद क्या रह गया? आई क्या करना है? नहीं नहीं, एडवर्टीजमेंट का एक मकसद और भी है। क्या? क्लाइंट सोलिसिटेशन के लिए तो नहीं, क्लाइंट को अट्रैक्ट करने के लिए, लेकिन क्लाइंट तक कोई ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट करने के लिए एडवर्टीजमेंट की जा सकती है। फॉर एग्जांपल, आपने अपनी नई फर्म स्टार्ट की है, अखबार में इतना इश्तेहार दे सकते हैं कि हम A B C and company chartered accountants audit और टैक्स की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, इतनी बात लिख सकते हैं। इसके बाद आपने ऑफिस चेंज किया, फोन नंबर चेंज किया, नंबर ऑफ पार्टनर्स चेंज हुए, कोई नया पार्टनर आया, पुराना पार्टनर गया, कंपोजिशन चेंज हुई, ये भी कम्युनिकेट कर सकते हैं, इस पे भी इश्तेहार दे सकते हैं। लेकिन ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन, इस इंफॉर्मेशन को देते हुए भी आपने ध्यान रखना है, आपने अपनी सर्विसेज को एग्जैजरेट नहीं करना, दूसरों की सर्विसेज को डिग्रेड नहीं करना। जैसे क्या मैं अखबार में ये इश्तेहार दे सकता हूं कि ABC and company chartered accountant हमने इस महीने से अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट की है और हम टैक्स की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, क्या मैं ये स्टेटमेंट दे सकता हूं एडवर्टीजमेंट? बिल्कुल दे सकता। लेकिन क्या मैं ये स्टेटमेंट दे सकता हूं कि हम चार्टर्ड अकाउंटेंट है, बाजार से अर्ज़ान नरहों पर audit दस्तयाब हैं? क्या मैं ये लिख सकता हूं? या यहाँ पे बेहतरीन किस्म के audit किए जाते हैं? icap कहता है नहीं, सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट बराबर है, आप अपने आप को एग्जैजरेट और दूसरों को डिग्रेड नहीं कर सकते। बल्कि कहता है एग्जैजरेट डिग्रेड करना दूर की बात, आप कंपैरिजन भी नहीं कर सकते। जैसे फर्ज कीजिए, वैसे है तो ये बात गलत, हंड्रेड परसेंट गलत, एग्जाम्पल देने के लिए बता रहा हूं, सिर्फ एग्जाम्पल देने के लिए। क्या मैं ये कह सकता हूं कि मैं फॉर एग्जाम्पल किसी भी दूस-, किसी का भी ना, किसी भी दूसरे टीचर से बेहतर पढ़ाता हूं? नहीं, मैं नहीं कह सकता। देखिए, अव्वल तो ये बात है ही गलत, और दूसरी बात फर्ज कीजिए for the sake of argument अगर ठीक भी हो, icap कहता है नहीं, सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एक बराबर हैं, कोई भी एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ये नहीं कह सकता कि वो दूसरे से बेहतर काम करता है। हमने अपने आप को एग्जैजरेट नहीं करना, दूसरों को डिग्रेड नहीं करना। आपको एक बात बताता हूं मजे की, एक बंदा उसने हर अटेम्प्ट में certificate of merit gold medal लिया है। एक दूसरा चार्टर्ड अकाउंटेंट जो हर अटेम्प्ट में फेल होता रहा है, लेकिन फिर भी 15-20 सालों में उसने ca क्वालिफाई कर लिया। बताइए जब क्वालिफाई हो गए, icap क्या कहता है, कौन सा बेहतर है? कहता है दोनों एक बराबर है, जो मिनिमम रिक्वायरमेंट थी दोनों ने पूरा की। इसीलिए एडवर्टीजमेंट में याद रखें, हमने किसी एडवर्टीजमेंट ऐसी नहीं करनी कि अपना काम एग्जैजरेट करे, दूसरों को डिग्रेड करे, कंपैरिजन भी नहीं करना। आखिरी बात सुन ले मेरे भाई, आखिरी बात सुन लीजिए आज की। टेस्टिमोनियल या इंडोर्समेंट की भी इजाजत नहीं है। ये टेस्टिमोनियल इंडोर्समेंट क्या होते हैं? फर्ज कीजिए मुझे पता है कि मैं अपनी तारीफ नहीं कह-, कर सकता, कोड ऑफ एथिक्स मुझे मना करता है, मैं इन भाई को कहता हूँ भाई ऐसा करो, ये 5000 पकड़ो, अपने हॉस्टल में जाओ और वहां पे एक एक बंदे के सामने मेरी तारीफें करते रहो। अब देखें ये मैं तारीफ नहीं कर रहा अपनी, मैंने इन भाई को कह दिया, क्या इसकी इजाजत है? कोड ऑफ एथिक्स कहता है इसकी भी इजाजत नहीं है। तो एडवर्टीजमेंट पता चला। अब देखें आपको अगर 2 मिनट दें तो आपको एडवर्टीजमेंट के ऊपर एक केस बता दूं, कंसेप्ट याद रहे आपको। एडवर्टीजमेंट जो होती है ना, इसमें वो कहते हैं अपने आप को एग्जै-, आपने ऑब्जेक्टिव इंफॉर्मेशन देनी है, फैक्ट्स, अपने आप को एग्जैजरेट नहीं करना। यूएसए की एक फर्म थी, उसने अखबार में एडवर्टीजमेंट दी, अखबार में एडवर्टीजमेंट, उसने कहा we are the largest firm in this state. अल्फाज क्या थे? वी आर द, और उसके ऑफिस सबसे ज्यादा थे उस स्टेट में, सबसे ज्यादा ऑफिस उसी के थे। उधर क्या icap ने बुला लिया उनको, उन्होंने कहा यह एड आपने दी? उन्होंने कहा जी हमने दी है। उन्होंने कहा आपने लिखा है we are the largest firm? उन्होंने कहा बिल्कुल हमने यही लिखा है। उन्होंने कहा साबित कीजिए, पहले ये बताइए लार्जेस्ट होता कौन है? उन्होंने कहा जिसके ऑफिस सबसे ज्यादा हो। उधर का icap कहने लगा अच्छा जिसके ऑफिस सबसे ज्यादा वो लार्जेस्ट है, और जिसके पास चार्टर्ड अकाउंटेंट सबसे ज्यादा काम कर रहे हो वो लार्जेस्ट है कि नहीं? वो भी लार्जेस्ट है। अच्छा जिसके पास क्लाइंट सबसे ज्यादा हो वो लार्जेस्ट है कि नहीं? वो भी ला-, अच्छा जिसका रेवेन्यू सबसे ज्यादा हो वो लार्जेस्ट है कि नहीं? वो भी लार्जेस्ट है। तो उन्होंने कहा मुझे बताइए क्या आप सारे पैरामीटर्स के मुताबिक लार्जेस्ट है? उन्होंने कहा नहीं, हम तो सिर्फ नंबर ऑफ ऑफिस की बेस पे लार्जेस्ट है। तो उन्होंने कहा आपको फिर लिखना चाहिए था we are largest firm on the basis of number of offices, आपने ये नहीं लिखा। इसका मतलब ये है आप ये मैसेज पहुंचा रहे हैं कि आप हर क्राइटेरिया के मुताबिक लार्जेस्ट हैं, जो कि मिस स्टेटमेंट है, आपने गलत लिखा है। अब आपके खिलाफ ये एक्शन लिया जाता है, अच्छी खासी पेनल्टी इंपोज करना पड़ेगी। अब जब उसको पेन-, हालांकि आप देखें तो इसमें ज़ाहरी तौर पे कोई बड़ा मसला नजर भी नहीं आता, लेकिन जब एक छोटी सी एडवर्टीजमेंट पे इतनी बड़ी पेनल्टी पड़ी तो उसके बाद सीए फर्म ने तौबा कर ली। उन्होंने कहा हमारे प्रोफेशन में याद रखें एडवर्टीजमेंट मना नहीं है, लेकिन उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस इतनी है कि सीए फर्म्स एडवर्टीजमेंट नहीं करती। वो छह सात चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, और फिर at the end of the day advertisement का जो असल मकसद होता है वो भी पूरा नहीं होता, क्लाइंट सोलिसिटेशन। तो इसीलिए नॉर्मली सीए फर्म्स एडवर्टीजमेंट नहीं करते।
सर ओरल एडवर्टाइजमेंट हो सकता है।
अब जी बिल्कुल वो भी मना है। अच्छा सुन लीजिए, सुन लीजिए, आपने आज घर जाके अपेंडिक्स टू, अपेंडिक्स टू पे आए, देखें केस स्टडीज होंगी, छह केस स्टडीज है अपेंडिक्स टू। ये केस स्टडी आपने सॉल्व नहीं करनी, जो मैं कह रहा हूं उसको गौर से सुनिएगा, सॉल्व नहीं करनी। आपने एक पेज के ऊपर लिखना है केस स्टडी वन, उसके नीचे पार्ट ए, फिर इस केस स्टडी को पढ़ के सिर्फ इतना लिखना ये कौन सी सिचुएशन है, ये purchase of good and service वाली सिचुएशन है, ये गिफ्ट एंड हॉस्पिटैलिटी ट्रीटमेंट वाली सिचुएशन है, क्या ये लोन वाली सिचुएशन, सिर्फ ये लिखना है, कोई थ्रेट नहीं लिखना, कोई सेफगार्ड नहीं लिखना। मकसद सिर्फ ये, मैं ये इवेल्युएट करना चाहता हूं क्या आप एग्जाम क्वेश्चन पढ़ के उस क्वेश्चन पे सही पहुंच जाते हैं जिस क्वेश्चन से क्वेश्चन रिलेट करता है, ठीक है। क्योंकि अगर आप लिंक सही बना लेते हैं, सही पहुंच जाते हैं, तो इसका मतलब है इसके बाद कंसेप्ट आपके क्लियर हो गए हैं, आपने सिर्फ याद करने वाला काम रह गया और वो आप कर ही लिया करते हैं। असाइनमेंट समझ आ गई क्या करनी है, हमने क्वेश्चन नंबर लिखना है और सिर्फ आगे सिचुएशन लिखनी है, थ्रेट और सेफगार्ड रिक्वायर्ड नहीं है। क्लियर हो गई ये बात? अच्छा कल का जो टेस्ट है वो चले मैं आपके लिए सिलेबस कम कर देता हूँ। कल आ, आपका चैप्टर सिक्स शामिल है, चैप्टर।